जय हिंद everyone, welcome to royalseducation. royalseducation पे आप सभी का स्वागत है। And do confirm that I am visible and audible to all of you. Okay, very good. So let's start with Lord Curzon and Partition of Bengal. आज हम पढ़ने वाले हैं Lord Curzon, कर्जन कौन था और बंगाल का विभाजन उसने क्यों किया, राइट। उसके अलावा इम्पैक्ट क्या हुआ बंगाल के विभाजन का। लास्टली हम इस चीज़ को कंक्लूड करेंगे कि भाई बंगाल के विभाजन से कि बंगाल के विभाजन से क्या फ़ायदे नुकसान हुए, कर्जन को, इंग्लैंड को, इंडिया को क्या नुकसान हुए, या फिर हमारे जो राष्ट्रीय आंदोलन है उसको कितना धक्का लगा, क्या-क्या चीज़ें हुई, इन सारी चीज़ों के बारे में आज हम पढ़ने वाले हैं। चलिए पढ़ते हैं Lord Curzon and Partition of Bengal. चलो, so do you know that who this Lord Curzon was, कितनी उम्र थी, क्या था, राइट, क्यों किया इसने बंगाल का विभाजन, क्या सारे गलत काम ही करते आ रहा था, राइट। इन सभी चीजों के जवाब हम इस, अ, क्लास में हमें मिल जाएँगे, ठीक है। चलिए जानते हैं who was this Curzon. Awadhesh जय हिंद, अक्षिता जय हिंद। तो Lord Curzon कौन था? तो देखो इसका नाम था George Nathaniel Curzon, born in 1859, 11 January, and he died in March 1925, right? He was born in Kedleston Hall, England, and he was a British statesman and foreign secretary who during his term in office played a major role in British policy making. सिर्फ इस आदमी को देखो, ये है Lord Curzon. सिर्फ उनचालीस साल का, 39 इयर्स का था जब ये भारत का गवर्नर जनरल बना। इसका पूरा नाम जो है वो है जॉर्ज नथेनियल कर्जन और 1859 का डेट ऑफ बर्थ है, 1859 का, एंड ही डाइड इन 1925, 1925 में। ब्रिटेन का एक स्टेट्समैन था, मतलब कि एक पॉलिटिशियन था, और वहाँ से फॉरेन सेक्रेटरी भी रह चुका है। फॉरेन सेक्रेटरी वो कई जगहों पे रहा था, कई सारी जगहों पे वो गया था, राइट। जैसे अफगानिस्तान से लेकर के आपके सिलोन से लेकर के, अम, आपके फिर इंडिया में वायसराय बनने के पहले वो 4 बार आया था, तो कई जगहों पे वो गया हुआ था और फॉरेन सेक्रेटरी था। So who during his term in office played a major role in British policy making. जब वो भारत में आया तो ऐसी बात नहीं है कि he was the one who did, uh, everything wrong. Bharat में जब वो आया तो बड़े अच्छे तरीके से उसने बहुत सारे अच्छे काम करने की कोशिश की है। हालाँकि देखो हम यूपीएससी के स्टूडेंट हैं और जिसने Partition of Bengal कराया उसको अच्छा कहना ठीक नहीं है, राइट। लेकिन यूपीएससी एक भी, एक चीज और भी मानती है कि आपको बिल्कुल ही प्लेन रहना है, means you should not be, You should not be taking side of anyone else. हमें किसी का भी पक्षधर नहीं होना है। तो इसके बारे में हम आपको अच्छी बातें भी बताएँगे कि जब भारत में आया तो इसने कई सारे रिफॉर्म्स किए, कई सारे सुधार किए, ठीक है। Lord Curzon succeeded Lord Elgin. अब देखो इससे पहले कौन थे भैया? लॉर्ड एल्गिन थे। And served as India's viceroy between 1899 and 1905। 1899 से लेकर के 1905 तक इसने भारत में एज अ वायसराय, वायसराय इसने भारत में अपनी सेवा दी। He became the youngest viceroy of India at the age of 39. उनचालीस साल के उम्र में वो भारत का सब, सबसे कम उम्र का वायसराय था। कश्यप जय हिंद एंड दीप्ति जय हिंद। सिर्फ 39 इयर्स का था जब वो भारत का वायसराय बना था। क्लियर है? You see this man, he was only 39 years old when he became the viceroy of India. उनचालीस साल का था तब भारत का वायसराय बना था, राइट? चलो, so he was one of the most controversial and consequential holder of that post. कहा जाता है कि भारत में, आकांक्षा जय हिंद, भारत में इसको माना जाता है सबसे विवादास्पद, विवादास्पद आदमी था। जो चीज कांग्रेस 1885 के बाद बनने के बाद धीरे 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 राष्ट्रवाद ला रही थी, उस राष्ट्रवाद को रोकने के लिए इसने कुछ ऐसा काम किया कि इसने राष्ट्रवाद को रोका नहीं बल्कि और बढ़ा दिया। तो हम कह सकते हैं कि भारत के लिए तो नुकसानदायक था ही, क्योंकि भारत में जो इसने फूट डाली, फूट डालो और राज करो की, डिवाइड एंड रूल, हिंदू मुसलमान की, वो फूट इस कर्जन के डाली हुई जो फूट थी, वो फूट इवन पूरे भारत के आंदोलन के दौरान और भारत के स्वतंत्र होने के पहले भी दिखाई दी। और माना जाता है कि अगर भारत का विभाजन हुआ तो उस सोच के पीछे सबसे बड़ा ये आदमी था, Lord Curzon, राइट। तो हालाँकि अभी तक कांग्रेस जो है, अभी तक कांग्रेस, सालू जय हिंद, अभी तक Congress it, it was going very slow, it was putting, क्योंकि उस समय मॉडरेट का फेज था। आपको पता है कि 1885 से the phase was, uh, from the 1885 to 1905 the Congress was actually, uh, having majority of the moderates. उस समय नरमपंथियों का बोलबाला था, नरमपंथी ही बिल्कुल ही, मतलब कांग्रेस बिल्कुल नॉर्मल जा रही थी, राष्ट्रवाद उभर रहा था अभी, राइट, राष्ट्रवाद उभर रहा था। और उसी समय कर्जन आया, जबकि देश में आप पाओगे कि देश में अकाल पड़ा हुआ था, देश में अकाल पड़ा हुआ था। तो इसने क्या किया है? What he did to fight with the famine during that time, क्या उसने अ-, अकाल को छोड़ दिया? ये सारी चीजों की जानकारी हम लेने वाले हैं।
No other Governor General of India had such vast experience and ideas about the countries of the East as Lord Curzon. Lord Curzon के पहले कोई भी ऐसा भारत का गवर्नर जनरल या वायसराय नहीं हुआ जिसको इसके जितना पूरब के देशों के बारे में जानकारी थी। क्यों? क्यों कहा हमने? क्यों इसलिए कहा भैया क्योंकि वो पहले ही फॉरेन सेक्रेटरी रह चुका था। He was foreign secretary बहुत पहले ही भैया देखो ये था फॉरेन सेक्रेटरी यानी कि विदेश सचिव, बहुत पहले ही इंग्लैंड में जब था तभी ये रह चुका था। चार बार तो भारत आ गया था, अफगानिस्तान आया था, आपके आ, कई सारे दूसरे जगहों पे, सिलोन से लेकर के मतलब कई पोर्शन में, पर्शिया से लेकर के हर एक जगहों पे वो घूम चुका था। So he was having a very vast experience, ठीक है। Then क्यों किया इसने बंगाल का विभाजन, क्या समझता था इसने, ठीक है। तो he was a deeply racist. Racist समझते हैं नस्लवादी। अब देखो ये नस्लवादी नाम की चीज हमारे भारत में तो अभी भी नहीं है। हम कभी भी आ, किसी को, हो सकता है कि यहाँ पे जातीयता हो, हो सकता है कि यहाँ पे संप्रदाय हो, कम्युनलिज्म हो, संप्रदायवाद हो, लेकिन हम कभी भी नस्लवादी नहीं हैं। हम कभी भी किसी को कहते हैं क्या कि भाई तू, तू जो है तू मतलब द्रविड़ियन है या तू आर्यन है या तू मंगोल की तरह दिख रहा है। इक्का दुक्का घटनाएँ आपको आजकल देखने को मिल जाएँगी जहां पे यह कहा जाता है कि भाई जो नॉर्थ ईस्ट के लोग हैं वो उनको कहा जाता है कि भाई चाइनीज मूल के हैं। तो जब आप इस प्रकार से जब किसी को कहते हैं, when you call someone on the basis of you, uh, when you call names to someone on the basis of their race, that how they look, then it is called racism, right? जब आप उनको कहने लगो कि छोटी आंख वाले हैं, हाँ, चपटी नाक वाले हैं, तब इसको हम रेसिज्म कहते हैं। भारत में ये चीज आपको देखने को नहीं मिलेगी। हो सकता है कि हम में से कुछ पढ़े लोग <laughs> ऐसा कहते हो, बट मैं कभी भी नहीं कहूंगा और मैं एक्सपेक्ट करूंगा कि आप चूंकि इस देश के बहुत अच्छे और जिम्मेदार नागरिक हैं, जिम्मेदार पदों को संभालने के लिए तैयार हो रहे हैं, इसलिए कभी भी ना कहो किसी को भी, ठीक है। तो रंग भेद हमारे देश में नहीं है, नस्ल भेद हमारे देश में नहीं है और नहीं होना चाहिए। बट ये जो Lord Curzon था सबसे बड़ा नस्ल, वो, वो क्या है, नस्लवादी था। वो भारतीयों को मानता था कि भाई भारतीय जो है एक्स्ट्राऑर्डिनरी इंफीरियर हैं, मतलब कि भारतीयों में क्या है, क्षमता और, मतलब असाधारण हीनता है, हीन भावना। हीन भावना क्या, जैसे आप कहें, हाँ जैसे आप कहते हो ना कि आप ये काम करो, तो जैसे मैंने बोला कि भाई आकांक्षा ये काम कर दो, आकांक्षा करने गई तो आकांक्षा बोला अरे आकांक्षा तुम तुम्हारे बस का बात नहीं है, राइट। Then इसका मतलब क्या है कि मैं ये सोच रहा हूं कि आकांक्षा नहीं कर सकती, राइट? आकांक्षा नहीं कर सकती। या कोई काम मैंने आकांक्षा को कहा तो मैं आकांक्षा को इंफीरियर समझ रहा हूं। या ऐसा भी हो सकता है कि आकांक्षा को कोई बात कही कि ये आपने करना है, आकांक्षा ने पहले यहाँ से सर हमसे तो नहीं होगा, हम मर जाएंगे लेकिन कर नहीं पाएंगे। तो ये जो फीलिंग है इसको हम कहते हैं इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्शन, हीन भावना कहते हैं। पहले कम से कम अपने आप को भैया, हाँ दूसरे को, यहां भारतीय इसके हिसाब से भारतीय अपने आप को नीचा समझते थे। तो ये जो है, ये Lord Curzon का मानना था। बहुत नस्लवादी था, भारतीयों को सोचता था कि भारतीय बहुत हीन लोग हैं, छोटे लोग हैं, हीन भावना से ग्रस्त लोग हैं। हालांकि यह, यह भी मानता था कि he was that Indians are honest, भारतीय जो है वो ऑनेस्ट हैं। क्या है? ऑनेस्ट हैं। Then extraordinary inferiority in character, honesty and capacity. ऐसा मानता था कि भारतीय लोग ऑनेस्ट हैं, कैपेसिटी है, कैरेक्टर है, बट they feel themselves कि भाई इनमें बहुत ज्यादा ये हीन है, हीन है, ये हीन भावना से ग्रस्त हैं। तो मानता था कि भारतीयों में चरित्र, ईमानदारी और क्षमता में असाधारण हीनता या कमी है। समझ रहे हो? वो सोचता होगा कि भाई इसमें चरित्र है, ईमानदारी है, लेकिन मानता था कि सब डाउन है, कुछ नहीं करेंगे, राइट, कुछ नहीं करेंगे। या सीधी बातों में कहो तो मानता था कि भारतीय ईमानदार नहीं है, क्षमता की कमी है, चरित्र की कमी है। इस प्रकार से he was understanding India was, uh, India as a inferior being, Indians को छोटा समझता था, ठीक है, छोटा समझता था ये। So he was deeply racist, Bharat का एक कट्टर नस्लवादी था और इस बात को मानता था that the Britain's the duty is, uh, the duty of the Britain is to civilize India. मानता था कि ब्रिटेन का कर्तव्य, चूंकि भारतीयों में चरित्र की, भारतीयों में ईमानदारी की, भारतीयों में क्षमता की कमी है, इसलिए अब यह ब्रिटेन का मिशन है कि भारतीयों को सभ्य बनाए। मतलब कुल मिलाकर के अपने आप को ज्यादा होशियार समझता था ये। क्लियर है? Then यह बात हो गई, इसके बारे में सब लोग जान गए कौन है। इंग्लैंड का पहले से एक स्टेट्समैन था, राइट, पहले से ही यह एक स्टेटमेंट था और, अ, स्टेटमेंट था और वहां पे बहुत बार विदेश सचिव रह चुका था, विदेश सचिव रह चुका था, ब्रिटिश राजनेता था। अपने कार्यकाल के दौरान कई जगहों पे वो पहले ही घूम चुका था और 1899 से लेकर के 1905 तक ब्रिटिश भारत का वायसराय रहा। 39 इयर्स के उम्र में बना, सबसे कम उम्र का, इस पोस्ट को संभालने वाला सबसे कम उम्र का व्यक्ति, व्यक्ति था ये। इससे पहले जितने भी वायसराय हुए किसी को भी इतना ज्यादा एक्सपीरियंस नहीं था, क्योंकि विदेश सचिव रहा था और कई जगहों पे घूम चुका था। ठीक है, हाँ। Then Curzon views regarding India. India के बारे में सोचता था कि इंडियन लोग में चरित्र की ईमानदारी और क्षमता में असाधारण कमी है। That we are extraordinary inferior in character, चरित्र की कमी है, चोर हैं सब, <laughs> ऑनेस्टी बेईमान है, और कैपेसिटी कुछ नहीं करेंगे, कुछ नहीं करेंगे। बट यह इसकी एक सोच थी। वास्तव में वो भारतीयों को, भारतीयों से डरता था, तभी जाकर के उसने Partition of Bengal कराया होगा। But you will write this one, ठीक है। He was deeply racist, नस्लवादी था, convinced of Britain civilising mission in India, और इस बात को मानता था कि ब्रिटेन का यह कर्तव्य है कि भारतीय लोगों को सभ्य बनाए। अब देखेंगे इसके कुछ रिफॉर्म्स को। वाई रिफॉर्म्स? रिफॉर्म्स को हम क्यों देखें? रिफॉर्म्स को हम इसलिए देखेंगे क्योंकि यह हमेशा से गलत नहीं किया इसने। इसने कोशिश की कि ब्रिटिश इंडिया को बिल्कुल अच्छी तरीके से सेंट्रलाइज करे, तो इसने भारत में बहुत सारे अच्छे काम भी किए हैं। इसने भारत में बहुत सारे अच्छे काम भी किए हैं। अच्छे कामों पे एक नजर डालते हैं, किस किस क्षेत्र में इसने अच्छे काम किए थे। सारे क्षेत्रों में अच्छा काम किया इसने, लेकिन एक काम ऐसा कर गया कि इसने ब्रिटिश शासन की नींव हिला दी। और कहते हैं कि इसी ने, इसी ने बिल्कुल राष्ट्रीय आंदोलन जो अभी धीरे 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 भड़क रहा था उसकी आग को भड़का दिया, जो कि ब्रिटिश शासन के लिए भी नुकसानदायक सा-, नुकसानदायक सा-, अ, नुकसानदायक साबित हुई। And in the long term it damaged our relation, means Hindus relation with the Muslim also. इसी की वजह से आप समझ सकते हो कि जो, अ, फूट डालो और राज करो की नीति की वजह से ही बाद में जाकर के हम देखते हैं कि हमें दोबारा से Partition of Bengal 1947 के बाद करना पड़ा, राइट, दोबारा से। तो हिंदू मुस्लिम में फूट डालने का सबसे बड़ा काम कर्जन ने किया, ब्रिटिश शासन की भी नींव हल-, अ, हिलाने वाला। He was the one who actually shook the British rule in India because, because he give air to the Indian national movement. जो भड़क रहा था उसको भड़का के चला गया। But he was very good. Sunita, uh, जय हिंद एवरीवन, एंड, uh, अजय जय हिंद।
इनके काम लिखिए नोट्स में, 100% इनके काम लिखिए, क्योंकि अगर मैं इसके काम को अगर अभी नहीं पढ़ाऊं अक्षिता तो फिर कभी नहीं पढ़ेंगे हम। अगर अभी नहीं पढ़ें, क्योंकि आपको जब क्रिटिकल इवैल्यूएशन करना पड़ता है ना, क्रिटिकल इवैल्यूएशन कर्जन के बारे में, तो यहां से दो क्वेश्चन बन सकते हैं। एक तो क्वेश्चन ये बन जाएगा कि भाई क्रिटिकल इवैल्यूएशन कीजिए तो कर्जन की अच्छाइयों के बारे में भी आप लिख सकती हैं। दूसरा, जब बुराइयों में आप लिखेंगी तो Partition of Bengal लिख दीजिए, बिल्कुल ठीक है। दूसरा, जो आपने उस दिन एक क्वेश्चन पूछा था कलकत्ता कॉरपोरेशन एक्ट, वो भी हमने शामिल किया। किसने पूछा था, आकांक्षा ने या अक्षिता ने? दोनों में से किसी एक ने पूछा था, उसके बारे में भी पढ़ लीजिए। So Curzon believed in strong centralised government and powerful bureaucracy. Curzon एक मजबूत केंद्रीकृत सरकार में विश्वास करता था। वो मानता था कि सारी पावर जो है ना, मतलब ब्रिटिश इंडिया को बिल्कुल अच्छी तरीके से कंसोलिडेट करने आया था ये। कई सारे अच्छे काम भी किए हैं। अच्छा, आकांक्षा ने पूछा था, वेरी गुड। तो आकांक्षा ने जो उस दिन बात पूछी थी वो बात भी हम इसमें शामिल कर दिए हैं। आकांक्षा ने पूछा था सर कलकत्ता कॉरपोरेशन एक्ट 1899 क्या है, क्या है ये? तो मैंने बोला कि भाई सबसे पहली बात है कि ये जब आया कर्जन, तो कर्जन ने वैसे कई रिफॉर्म किए, लेकिन कर्जन का मुख्य ध्येय ये था कि भारत में धीरे-धीरे भारतीयों को जो अधिकार दिए जा रहे हैं, 1892 के बाद धीरे-धीरे the numbers in the central legislative council and the provincial legislative council, the number of elected Indian members were increasing. तो वो इसके अगेंस्ट में था। वो चाहता था कि भारतीयों को धीरे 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 कम कर दिया जाए, भारतीयों के हाथ में कोई शक्ति ना बचे। क्यों? क्योंकि वो भारतीयों को चोर मानता था, राइट? मानता था कि भारतीय ऑनेस्ट नहीं है, हाँ, कि इंफीरियर है कैरेक्टर, ऑनेस्ट एंड कैपेसिटी में, इसलिए वो भारतीयों को हर एक जगह से निकालना चाहता था। So the act, Calcutta corporation act 1899 ने क्या किया आकांक्षा? The act reduce the number of elected legislature and increase the number of nominate, nominated officials to deprive Indians from self-governance. नहीं, ये अभी अच्छे काम में नहीं ऐड हुआ है, यहां पे रिफॉर्म्स में दूसरे काम भी हैं। देखिए मैं आपको बता रहा हूं, अपने हिसाब से तो ये इंडिया का कंसोलिडेशन कर रहा था, अपने हिसाब से अक्षिता, अपने हिसाब से ब्रिटिश इंडिया के हिसाब से तो वो ब्रिटेन का, जो ब्रिटिश इंडिया का कंसोलिडेशन कर रहा था।
ठीक है, चलो। So the act reduced the number of elected, elected legislature and increased the number of nominated official. इसने बिल्कुल उल्टा काम किया। अभी तक जो भारतीयों की संख्या बढ़ाई जा रही थी, भारतीयों की संख्या बढ़ाई जा रही थी, उस इलेक्टेड लेजिस्लेचर की संख्या को कम कर दिया और नॉमिनेटेड ऑफिशियल यानी ऐसे सरकारी व्यक्ति जिनको मनोनीत किया जा रहा था उनकी संख्या इसने बढ़ा दी, ताकि इंडियंस का जो सेल्फ गवर्नेंस है, इंडियंस का जो सेल्फ गवर्नेंस है, भारतीयों को स्वशासन से वंचित कर दिया जाए। भारतीय धीरे-धीरे अपने नंबर बढ़ा करके जो सेल्फ एडमिनिस्ट्रेशन, एडमिनिस्ट्रेशन का हिस्सा बनना चाहते हैं, तो वो मानता था कि इसको खत्म कर दिया जाए, इसको कम कर दो। ठीक है, देन क्या हुआ इससे? 28 members of the corporation resigned in and protested and it therefore became a government department with the English and the Anglo-Indians as the majority in it. तो हुआ क्या कि इस कलकत्ता कॉरपोरेशन में 28 मेंबर जो कि भारतीय थे उन्होंने इसका विरोध किया। इसके विरोध में कॉरपोरेशन के 28 सदस्य जो भारतीय थे उन्होंने इस्तीफा दे दिया, दे रिजाइंड। और जब भाई इन्होंने रिजाइन कर दिया तो पूरी तरीके से क्या हुआ, पूरी तरीके से जो वो डिपार्टमेंट था कलकत्ता कॉरपोरेशन, उसमें कोई भारतीय बचा ही नहीं, सारे के सारे गवर्नमेंट ऑफिशियल, गवर्नमेंट डिपार्टमेंट ही हो गए, राइट। तो it became a government department with the English and the Anglo Indians as the majority in it. बाद में यह अंग्रेजों और एंग्लो इंडियन के बहुमत के साथ एक सरकारी विभाग बन गया। तो एग्जाम में अगर आपसे पूछा जाता है कि कलकत्ता कॉरपोरेशन एक्ट 1899 क्या है, तो आपके पास अब जवाब है कि 1892 में भारतीयों को, ओ, मतलब 1892 एक्ट, इंडियन काउंसिल एक्ट में यह नियम दिया गया था कि भारतीयों की संख्या हर एक जगह पे बढ़ाई जाएगी, भारतीयों की संख्या सेंट्रल एंड प्रोविंशियल लेजिस्लेचर में बढ़ाई जाएगी, इवन सहकारी कॉरपोरेशन में भी बढ़ाई जाएगी। लेकिन 1899 में जब Lord Curzon आया है तो उसने क्या किया, भारतीयों को सेल्फ गवर्नेंस से, भारतीयों को स्वशासन से वंचित करने के लिए, to deprive the Indians of, uh, self governance, he reduce the number of elected legislature. इसने लोगों की संख्या, हाँ, लोगों की संख्या घटा दी जो इलेक्टेड्स थे, और घटा दी तो क्या हुआ, इससे अब लोग गुस्सा हो गए, गुस्सा हो गए। कॉरपोरेशन में जो बाकी इंडियंस थे वो गुस्सा हो गए, और गुस्सा होने के बाद उन्होंने अपने पोस्ट से रिजाइन कर दिया। जब रिजाइन कर दिया तो कलकत्ता कॉरपोरेशन में एक लोग भी, एक भी इंडियन नहीं बचा। सारे के सारे या तो एंग्लो इंडियन थे या फिर गवर्नमेंट डिपार्टमेंट के लोग थे।
क्लियर है Akshita? 28 members of the corporation, they resigned the post because the Lord Curzon reduced the numbers. So 28 members of the corporation resigned and there was no Indian left into the Calcutta Corporation. So it became a government department. चलो वेरी गुड। इकोनॉमिक के क्षेत्र में क्या इसने रिफॉर्म किए हैं देखो। In 1899, the British currency was declared legal tender in India and a pound was declared equivalent to rupees 15. समझ रहे हैं? इकोनॉमिक, आर्थिक, मतलब पैसे रुपए के क्षेत्र में इसने क्या किया? 1899 में जनगण मन किसने गाया था? अब अजय, यह क्वेश्चन क्या है आपको नहीं पता है? रविंद्रनाथ टैगोर ने गाया था सबसे पहले 1911 में कलकत्ता अधिवेशन में। आ, कलकत्ता अधिवेशन ये कह रहे हैं 1911 में उसको गाया गया था। कौन सा अधिवेशन था? कलकत्ता नहीं, बताइए कौन सा अधिवेशन था? और जब पहली बार भाई बंगाल का विभाजन हटाया जा रहा था तब, बोलिए, 1911 में गाया गया था इसको। लाहौर था क्या? कौन सा अधिवेशन है? 1911 का कांग्रेस का अधिवेशन, बोलिएगा। लाहौर अधिवेशन है, लाहौर अधिवेशन। चलिए, तो ये क्वेश्चन अभी रेलेवेंट नहीं है। तो इकोनॉमी के क्षेत्र में इसने क्या किया? इन नहीं नहीं, कलकत्ता ही था, कलकत्ता था या लाहौर था? लाहौर था शायद, चेक कीजिएगा, या कलकत्ता ही था, बोलिएगा। एनीवन? कलकत्ता अधिवेशन था या लाहौर था? कलकत्ता था, कलकत्ता, कलकत्ता अधिवेशन था। तो कृपया <laughs> ये अभी इससे रेलिवेंट नहीं है, कलकत्ता था।
बोलिएगा। कलकत्ता ही था, कलकत्ता था, वेरी गुड। 27 दिसंबर ये कलकत्ता ही था। तो इस, इन, इन सारी चीजों से आ, अजय ये इससे अभी रेलिवेंट नहीं है, ठीक है। In 1899 the British currency was declared legal tender in India and a pound was declared equivalent to rupees 15। Legal tender आप लोग जानते हैं, कानूनी निविदा क्या होती है? भारत में अगर आपके पास 5 रुपए का सिक्का है तो 5 रुपए के सिक्के को लेने से कोई मना नहीं कर सकता। भारत में जो भी करेंसी चलती है, जैसे 2000 रुपए का नोट, 500 रुपए का नोट, 100 रुपए का नोट, 20 रुपए का नोट, 10 रुपए का नोट, 10 रुपए का नोट, इन किसी भी नोट को हो सकता है कि कोई दुकानदार आपको यह कह दे कि सर मेरे पास चेंज नहीं है, मेरे पास चेंज नहीं है, तो वो हो सकता है कि वो चेंज न होने की वजह से किसी नोट को लेने से मना करे। लेकिन अगर छोटे टेंडर्स, लीगल टेंडर, जो भी पैसे यहां पे चलते हैं उनको लीगल टेंडर कहते हैं, राइट। तो अगर पांच रुप-, पांच रुपए का सिक्का या 10 रुपए का सिक्का अगर आप किसी को देते हैं, वो लेने से मना करे तो आप उसके ऊपर केस कर सकते हैं, उसको आप उसके ऊपर केस कर सकते हैं। लीगल टेंडर, लीगल टेंडर होती है कि जो भी करेंसी आपके यहां पे बिल्कुल चल रही हो, तो इन रुपयों को कोई भी लेने से मना नहीं कर सकता भारत में। लेकिन जब आप डॉलर देंगे तो लोग मना कर देंगे, हाँ भाई डॉलर नहीं चलेगा, डॉलर को के, के लिए आपको फॉरेन एक्सचेंज में जाना पड़ेगा, वहां पे डॉलर के बदले आपको रुपए मिलेंगे तब वो चलेंगे। तो इसने 1899 में भारत में क्या किया, भारत में ब्रिटिश करेंसी को लीगल टेंडर बना दिया, लीगल टेंडर कर दिया, और माना गया कि एक पाउंड में 15 रुपए होंगे। कितने होंगे? 1 पाउंड, एक पाउंड में 15 रुपए होंगे, ठीक है। इसने ये काम कर दिया। तो इकोनॉमिक रिफॉर्म्स में एक उसने लीगल टेंडर बनाया। दूसरा, नमक का दाम एक माउंड, देखो एक उसके समय में नमक का ज्यादा पैसा लगता था। कितना पैसा लगता था? तो आप देख लो, 2.5 रुपए में 37 केजी नमक आता था, 37 केजी नमक आता था। इसने वन रुपीज थर्टी, थर्टी थ्री पैसे, एक रुपए थर्टी थ्री पैसे में 37 केजी नमक देना शुरू किया। यानी कि अच्छा काम किया है ना इसने।
नहीं नहीं भाई, ये तो अच्छे काम में आया ना। नोटबंदी में तो सभी दुकानदार और बैंक भी सिक्का नहीं ले रहा था, तो ये सब गलत है। अगर कोई नहीं लेता है तो उसके ऊपर आप केस कर सकते हैं। अक्षिता, ये अच्छे काम में नहीं आया, वो अपने हिसाब से वो ब्रिटिश इंडिया में रिफॉर्म कर रहा था। लीगल टेंडर डिक्लेयर करना, आप इसको अच्छा काम इसलिए नहीं समझ रही हैं क्योंकि आप माइंडसेट से इंडियंस की साइड ले रही हैं। हमने कहा ये इंडियन वाली फीलिंग बात साइड में रख दीजिए, <laughs> राइट। ये उस समय के ब्रिटिश इंडिया के लिए अच्छा काम कर रहा था, वो अपने हिसाब से रिफॉर्म चला रहा था, अपने हिसाब से रिफॉर्म कर रहा था वो, ठीक है। हम्म, चलो, then rate of sale tax was reduced. देखो इसने नमक कर, अ, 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 रेट ऑफ साल्ट टैक्स, नमक का कर इसने कम कर दिया था। कर्जन ने नमक की दर को कम कर दिया। पहले ढाई रुपए में एक मन, एक मन मतलब हमारे यहां पे 40 किलो होता है, उस समय 37 केजी है, तो ढाई रुपए में एक मन नमक आता था। अब उसने एक रुपया तैंतीस पैसे में एक मन नमक देना शुरू किया। People with annual income of more than rupees 500 paid the tax. ठीक है, पहले क्या था कि लोग जिनका 500 रुपए से ज्यादा सालाना आय होता था, 500 रुपए उस समय बहुत होते थे। एक साल में अगर किसी ने, किसी की आय 500 रुपए है एक साल, annual income of more than 500 rupees, तो उससे वो टैक्स लेता था। लेकिन अब इसने क्या किया कि टैक्स पेयर्स को रिलैक्स देना शुरू किया। इनकम टैक्स पेयर को अब उसने क्या किया, रिलैक्स देना शुरू किया। यानी कि अगर भाई अगर कुछ कम है तब भी आप जो है आपको रिलैक्स, छूट मिलेगा, छूट देना इसने शुरू किया था। Then yearly saving of the provinces were taken over by the central government, which left no inducement to the provinces for saving. इससे पहले क्या होता था, कर्जन के पहले जितनी भी बचत, बचत होती थी प्रोविंसेस में, मान लो मद्रास है तो मद्रास ने अगर पचास हजार रुपए बचा लिए हैं, पचास हजार रुपए, तो सेंट्रल गवर्नमेंट उसको ले लेती थी, ठीक है, हाँ, सेंट्रल गवर्नमेंट उसको ले लेती थी। अब इसने क्या किया, केंद्र सरकार ने प्रांतों की वार्षिक बचत को अपने, अ, अ, इससे पहले, यहां पे लिखो, इससे पहले केंद्र सरकार ने प्रांतों की वार्षिक बचत को अपने कब्जे में ले लेती थी, ले लेती थी, ठीक है, जिससे प्रांतों के पास कुछ भी, कुछ भी नहीं बचता था। प्रांतों के पास किसी भी प्रकार का प्रस्ताव, अ, किसी भी प्रकार का प्रस्ताव नहीं बचता था, कि कुछ भी नहीं बचता था। सीधी सीधी बात लिखो, इसको हिंदी के लिए थोड़ा ज्यादा ट्रांसलेशन में दिक्कत है। किसी, अ, जिससे प्रांतों को बचत, बचत कुछ नहीं होती थी, ठीक है। Then Curzon supported the policy of financial decentralisation. Curzon इसके अगेंस्ट में था। कर्जन ने माना कि भाई पैसे सबके पास होने चाहिए, तो उसने इस चीज को खत्म कर दिया। अब वो प्रोविंसेस को, प्रोविंसेस से पैसे नहीं लेता था। इज इट क्लियर? सभी लोग इस बात से क्लियर हैं? प्रोविंसेस से वो पैसे नहीं लेता था। ही एबोलिश दिस प्रैक्टिस। इस प्रचलन को, प्रोविंसेस से पैसे लेने के प्रचलन को उसने खत्म कर दिया। Curzon supported the policy of financial decentralisation. Curzon अब सेंटर से, अ, मतलब प्रोविंसेस से पैसे नहीं लेता था, वो मानता था कि भाई विकेंद्रीकरण होना चाहिए। चलो फेमाइन, देखो जब when the Curzon came in India that time the India was suffering with big famine. Bharat में उस समय बहुत बड़ा फेमाइन आया हुआ था। फेमाइन मतलब कि अकाल आया हुआ था। Then what he did, when Curzon arrived in India it was a grip of terrible famine. Bharat में बहुत बड़ा अकाल पड़ा हुआ था, जिसकी वजह से mostly south, centre and western India बहुत प्रभावित थी। Right, there was a famine into the south, central and western India. What Curzon did, Curzon provided all possible relief to the affected people. Curzon ने जहाँ तक जितनी हो सका उसने लोगों को राहत सुविधाएँ प्रदान करने की कोशिश की थी। ठीक है, हाँ, 1897 से 1901 में था। तो बहुत सारे भाई अंग्रेजी सरकार इससे पहले वाला तो ध्यान नहीं दे रहे थे। इसने इससे पहले कौन थे? Who was before him? इसके पहले थे भाई लॉर्ड एल्गिन। लॉर्ड एल्गिन बहुत बढ़िया से नहीं कंट्रोल कर पा रहे थे, but when the Curzon came इसने बहुत ज्यादा कोशिश की।
अक्षिता सर पॉइंट टू में देखिए, ध्यान दीजिएगा, ये तो बिल्कुल ही अच्छे तरीके से रिफॉर्म है। अक्षिता सॉरी आई एम, मैं इसको डेलिब्रेट नहीं कर पा रहा हूं, अ, नहीं कर पाया इंग्लिश में। See, before the Curzon came, usually the central government used to take all the money from the provinces at the end of the year. That means the provinces was left with no money. But he was a good person. He told that the money from the provinces at the last of the year should not be taken. Provinces के पास ही पैसे रहने दो। तो उसने प्रोविंसेस को भाई डिसेंट्रलाइज करके उनको फायदा दिया ना अक्षिता। तो ये प्रैक्टिस को उसने खत्म किया। इससे पहले गवर्नमेंट ले लेती थी पैसे। You understood? ये दूसरा मुद्दा, ये पॉइंट टू आप समझी। इससे पहले की जो गवर्नमेंट थी, लॉर्ड एल्गिन थे या जो भी थे, वो क्या करते थे कि जो भी पैसे बचते थे अंत में प्रोविंसेस के पास उसको ले लेते थे। हाँ, वेरी गुड। सो जहां पे भी आपको इंग्लिश में बताना हो वो मुझे बताइएगा। Before him this was the practice that all the savings from the provinces was taken. अकाल के कारण ही तो कर्जन बदनाम हुआ। देखो धर्मेंद्र, कर्जन के पहले अकाल था 1897। हालांकि ब्रिटिश था, ब्रिटिश था तो उसको कोई भी ऐसा नहीं है कि जो है मतलब अब वो अच्छा भी करेगा तो लोग उसको खराबे कहेंगे, लेकिन इसने कोशिश की है अकाल को संभालने की। अब रह, रह गया शोषण तो ब्रिटिश सरकार के मूल में ही है। अब वो कितना भी अच्छा करेगा तो बुरा ही करेगा। समझ में आ रहा है ना? कितना भी अच्छा करेगा तो बुरा ही करेगा वो। लेकिन इसने कोशिश की है संभालने की। हाँ, he provided all possible relief to the affected people. ठीक है, people were provided work on payment basis and the cultivators were exempted from the payment of revenue. ध्यान दीजिएगा, लोगों को उतना ही मतलब लो, people were provided work on payment basis, जितना लोगों को पैसे मिलने थे उतना ही उनसे काम लिया जाता था। और किसानों को राजस्व में लगान देने में छूट दी थी इसने। क्यों छूट दी थी? क्योंकि उसको पता था कि भाई अलग-अलग जगहों पे भाई पूरा माफ नहीं किया था, बट इसने क्या किया था, फेमाइन की वजह से जो प्रॉब्लम होनी थी उसमें किसानों को इसने छूट भी दी थी।
ठीक है, so he provided work on, uh, payment basis and the cultivators were exempted from the payment of revenue. किसानों को राजस्व में इसने छूट दी थी। बाय 1900, 1900 तक या 1901 में, अ, फिलहाल धीरे धीरे जब फेमाइन खत्म हुआ तो उसने ही appointed a commission to probe what were the causes of the famine. उसने एक आयोग नियुक्त किया, एक आयोग बिठाया ताकि वो आयोग पता करे कि भाई इसके कारण क्या थे, अकाल के क्या कारण थे और उससे किस प्रकार से निपटा जा सकता है। ठीक है, निपटा कैसे जा सकता है। ये जो भी आयोग ने अपनी, अ, आयोग ने अपनी रिपोर्ट दी उसके हिसाब से आगे के जब भी अकाल पड़े उसको यूज किया गया। ठीक है, एग्रीकल्चर के क्षेत्र में देखो इसने क्या किया है। In 1904 the Cooperative Credit Society Act was passed to induce the people to form societies for the purpose of deposits and loans, mainly to save peasants. Payment of revenue, payment of revenue मतलब लगान देने में छूट, exempted from the payment of revenue. See, चूँकि अकाल था देश में, उस, इसलिए उसने कुछ किसानों को, those who could not give the payment to the government, payment means tax देते हैं ना, लगान, लगान देते हैं, तो उसने कहा कि ठीक है इनका लगान माफ कर दो, exempted from the payment of revenue. Right Akshita? लोगों को, हाँ ये अच्छा काम है। लोगों के पास काम नहीं था तो उसने पेमेंट बेसिस पे लोगों को काम भी कि आज ही काम करे, आज ही इसको पैसे दो। Okay, very good. एग्रीकल्चर के फील्ड में देखो इसने क्या किया है। आप सभी जानते हो कि गाँवों में बहुत सारे साहूकार थे जो लोगों का खून चूस लेते थे। तो आप में से जो दिल्ली के रहने वाले हैं, आप में से कमेटी, कमेटी जानता है? कौन जानता है कमेटी के बारे में? How many of you know about the committees? जो दिल्ली उल्ली में रहते हैं, कांति सिंह को पता होगा। गाँव वाँव में, उधर, अ, गाँव बोला हूँ, दिल्ली में खूब औरतें कमेटी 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 चलाती हैं। कमेटी क्या होती है? हाँ, पैसों वाली कमेटी। तो देखो इसने क्या किया, इसने cooperative credit society act pass किया। तो पहले उसमें कोऑपरेटिव क्रेडिट सोसाइटी एक्ट में क्या होगा, मान लो कि 10 किसान हैं, ठीक है, हाँ, नहीं संगठन नहीं। अभी धर्मेंद्र आप, आप देखिए कि हम किस कमेटी की बात कर रहे हैं। मान लो कि गाँव में पचास किसान हैं, अब पचासों किसानों को जरूरत पड़ेगी लोन की, तो किसके पास जाएँगे? साहूकार लाला के पास। अब लाला के पास तो भाई अगर कर्ज लेना है तो क्या रखने पड़ेंगे? मां के कंगन रखने पड़ेंगे, <laughs> राइट। मदर इंडिया किसने देखी है? लाला के पास मां के कंगन रखने पड़ेंगे। दूसरा और क्या लेना पड़ेगा? कंगन रखिए और जमीन के पेपर रखिए। उसके बाद लाला आपको रुपए देगा, आपको रुपए देगा उधार पे, ऋण पे, सोने के कंगन ले लेगा और ऋण पे। हाँ वही वही आ, अजय मैं आपको बता रहा हूं, जो सुनिए, ध्यान ध्यान दीजिए। तो जो जो भी साहूकार होते थे वो तो लोगों का शोषण करते थे। तो इसने एक चलाया कोऑपरेटिव क्रेडिट सोसाइटी एक्ट। इसके तहत इसने कहा कि गाँव में अगर पचास किसान हैं और पचासों किसान धीरे धीरे करके दो दो रुपए, दो दो रुपए, दो दो रुपए जमा करो, एक रुपए, दो रुपए जमा करो और जमा करके एक जगह पे उसको रखो, और जैसे ही कोई चीज पड़ती है, किसी किसान को पैसे लेने की जरूरत है, तो उसी पैसे में से उसको लोन दिया जाए। तो चूँकि सारे किसानों का पैसा है इसलिए, और उनके बीच से ही एक किसान लोन ले रहा है, तो क्या उसका उसका शोषण करेंगे? वो लोग शोषण नहीं करेंगे। तो वो क्या करना है कि आपको उसी पैसे में से उस किसान को, जो कि उस कमेटी का भी हिस्सा है, उसी में से उसको लोन दे देंगे और एक मिनिमल रेट ऑफ इंटरेस्ट लगेगी, मिनिमल रेट ऑफ इंटरेस्ट वो पे करेगा। तो जो जिन जिन लोगों ने पैसे दिए थे सबको धीरे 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 ये ये पेमेंट जो है वो मिलती रहेगी। सहकारी सहकारी संस्था बोल सकते हैं सर कमेटी को, हाँ बोल सकते हैं। कोऑपरेटिव क्रेडिट सोसाइटी को आप बोल सकते हैं सहकारी क्रेडिट सोसाइटी, सहकारी क्रेडिट सोसाइटी आप बोल सकते हैं इसको। समझ गए आप लोग? मैं जो बताना चाहता था, जो दिल्ली के पास के होंगे ये समझ गए होंगे कि भाई दो दो रुपए दो दो रुपए दे करके सारे किसान जो है उस कमेटी में पैसा इकट्ठा करेंगे, और जब भी इन किसानों को ही जरूरत है तो मिनिमल इंटरेस्ट पे इसी में से, इसी पैसे में से दूसरे किसान को लोन दे दिया जाएगा। अब वो किसान जो है वो धीरे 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 करके फिर से इस कमेटी में पैसे चुका देगा। तो किसानों ने मिलकर के एक कमेटी बना ली है। कांति सिंह, ऐसा ही होता है दिल्ली में। कांति सिंह को पता होगा थोड़ा सा, शायद आकांक्षा को पढ़ा हो, हाँ बिल्कुल इकोनॉमिक्स में भी पढ़ा होगा। तो इसने ये चीज, ये अच्छी चीज पास की।
ठीक है, सो इन 1904 बिल्कुल self help group, self help group कहेंगे। तो इन 1904 में एक कोऑपरेटिव सोसाइटी एक्ट इसने पास किया, जिसके द्वारा पीपल, जो लोग थे, ऐसी, ऐसी सोसाइटी बना सकते थे जो कि पैसों को पहले डिपॉजिट करती और अपने ही लोगों को लोन देती, ताकि किसान जो है किसके, साहूकार के चंगुल में ना फंसे। अब वही, वही किसान अगर जाता साहूकार के पास लोन के लिए, लोन लेने के लिए, तो क्या होगा, मां के कंगन देने पड़ेंगे, जमीन के कागजात लगाने पड़ेंगे, शोषण हो जाएगा। लेकिन अब एक एक रुपया करके सभी किसानों ने जमा किया, उसमें से लोन देना है तो रेट ऑफ इंटरेस्ट भी मिनिमल रहेगा, ठीक है, ब्याज की दर भी बेचारा किसान को कम देनी पड़ेगी, तो जिससे साहूकार जो है हमारे अब अधिक ब्याज दर नहीं वसूल कर पाएँगे और किसान का अपना काम अपने में चला लेंगे। 10-20 लोग मंथली पैसे इकट्ठे करते हैं, फिर जिसको नीड होती है वो ले लेता है और बहुत कम इंटरेस्ट है। हाँ, ऐसा ही होता है, छोटे-छोटे ग्रुप बना लेना। ये चीज किसने, ये चीज हमारे कर्जन ने ही शुरू की थी। 1900 में the Punjab Land Alienation Act was passed, which restricted the transfer of land of the peasants to money lenders in cases of failure of payment of their debts. पहले क्या होता था कि इससे पहले there were farmers who used to take loans from the sahukars or money lenders. If they were not able to pay their debts, their land was taken over by the sahukars. They used forcibly to take this land. They used to take this land forcibly. लेकिन अब कर्जन ने एक नियम बनाया जिसको कहा जाता था पंजाब भूमि अलगाव अधिनियम, जिसके द्वारा अब साहूकार अगर मान लो कि पेमेंट किसान नहीं कर पाया है तब भी उसकी जमीन को नहीं ले सकता था। It was a good thing. Then Curzon attempted to bring about improvement in revenue administration, for which he fixed three principles regarding it. Curzon ने राजस्व प्रशासन में भी, टैक्स में भी सुधार करने की कोशिश की। उसमें तीन चीजें उसने की। First, the revenue was to be increase only gradually. इससे पहले ब्रिटिश सरकार क्या करती थी, कर को अचानक से बढ़ा देती थी। इसने कहा कि रेवेन्यू को धीरे-धीरे बढ़ाना है, खून चूसना है, धीरे-धीरे चूसना है। Second, every care was to be taken not to harm the agriculture while collecting the revenue. इसके हिसाब से जो भी किसानों से रेवेन्यू कर लेने जाएगा वो किसानों को नुकसान नहीं पहुंचाएगा, उनसे मारपीट नहीं करेगा। जो भी ठीक है, जो भी पैसे लेने जाएगा वो किसानों से मारपीट नहीं करेगा। Third, in case of drought और एनी अदर डिफिकल्ट सिचुएशन। हाँ बिल्कुल कुंडू साहब। सो थर्ड, तीसरा है, अगर मान लो if there is a famine, if is a drought, any difficult situation, peasants were to be helped immediately. इसके हिसाब से अगर सूखा पड़ जाए या कोई ऐसी जटिल परिस्थिति आ जाए जिसमें किसान बेचारा रेवेन्यू नहीं दे सकता है, तो किसान की तुरंत ही हेल्प करनी है। ये तीनों ही पॉइंट अच्छे हैं, तीनों ही पॉइंट भैया इसके अच्छे पॉइंट्स हैं। कि-, किसानों को धीर, अ, पहले तो रेवेन्यू अचानक से नहीं बढ़ाना है, दूसरा, दूसरा रेवेन्यू लेने जाना है, किसान से लगान लेने जाना है तो उससे मार पिटाई नहीं करनी है। तीसरा, अगर कभी सूखा पड़ जाए, कोई ऐसी बाढ़ आ जाए, फसल डूब जाए, तो किसानों को हेल्प की जानी है। ठीक है, रेलवे के क्षेत्र में देखो, उससे पहले जो क्या था, रेलवे जो थी पीडब्ल्यूडी के अंदर आती थी। किसके? पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट के, ज-, जो आपके गांवों में, जो आपके शहरों में जो रोड सड़क वगैरह पानी की व्यवस्था करती है ना पीडब्ल्यूडी, पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट, उसके अंतर्गत रेलवे आती थी। रेलवे के लिए उसने रेलवे अलग से बनाया, रेलवे डिपार्टमेंट। ठीक है, इसने रेलवे को बहुत ही ज्यादा सुधार करने की कोशिश की है जिससे कि सरकार को फायदा हो सके। उसने 1901 में एक रेलवे कमीशन, रेलवे आयोग गठित किया। ठीक है, कमीशन ने 1903 में अपनी रिपोर्ट सौंपी और इसके रिकमेंडेशन को, इसके सिफारिशों को इस कर्जन ने एक्सेप्ट किया। क्या था भाई? रेलवे लाइंस वर इंक्रीज्ड, अधिक से अधिक रेलवे की पटरियाँ बिछाई गईं। हाँ बिल्कुल, जैसे सिविल लाइन में पीडब्ल्यूडी का ऑफिस है। अभी अभी बताएँगे गलत कामों पे अक्षिता, अभी हम पहुँचे ही नहीं है। <laughs> हाँ, पॉजिटिव एटीट्यूड के पीछे इसकी मेन इसका आइडिया ये था कि पूरी तरीके से इंडिया जो है वो ब्रिटिश के, ब्रिटिश गवर्नेंस के हाथ में आ जाए, अच्छा हो जाए। इसका मतलब ये नहीं था कि भारतीयों को प्रशासन दो, इसका मतलब कि अपने हाथ से अच्छा करो।
ठीक है, the railway lines were increased, railway line को इसने पटरियों को बिछाया। Railway department was abolished, railway department खत्म कर दिया गया जो पहले पीडब्ल्यूडी के अंदर आता था, और अब एक रेलवे बोर्ड बनाई गई, रेलवे बोर्ड जिसमें तीन मेंबर थे। ठीक है, तो इसका मुख्य काम क्यों इसने किया? क्योंकि भाई रेलवे को कॉमर्शियलाइज किया जा सके, फायदा पैसा कमाया जा सके रेलवे से, प्रॉफिट चाहिए था इसको, इसलिए इसने ये काम किया। ठीक है, एजुकेशन, शिक्षा के क्षेत्र में यह काम गलत है। हाँ बिल्कुल, एजुकेशन के क्षेत्र में देखो 1901 में Curzon called an education conference at Shimla. Shimla में एक इसने शिक्षा पे सम्मेलन कराया जहां पे इसने यूनिवर्सिटी कमीशन लगाया। University commission was appointed in 1902। 1902 में इसने एक यूनिवर्सिटी कमीशन लगाया। अब आप सोचोगे कि सर ये तो अच्छी चीज है यूनिवर्सिटी कमीशन। आज दे, देखते हो ना जैसे हमारे यहाँ पे यूजीसी है, यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, यह का, काम क्या करती है? ये सेम चीज की बात कर रहे हैं कि भाई सारी यूनिवर्सिटीज को एक कमीशन होगी जो मॉनिटर करेगी। अगर यूजीसी ना रहे तो देश भर में कुकुरमुत्ते टाइप की, मशरूम टाइप की कई सारी बेफालतू की यूनिवर्सिटीज खुल जाएंगी जो पैसे से लगेंगी सर्टिफिकेट बेचने। आज भी आप देखते रहना उधर कौन कौन सी, उधर मेरठ में, इधर कानपुर में, उधर हरियाणा में, साउथ में, कई जगहों पे ऐसे बेफालतू की यूनिवर्सिटी खुल जाती हैं जो आपको कहती हैं कि बीस हजार रुपया दो तुमको एमए करा देंगे, पंद्रह हजार रुपया दो घर बैठे बीए। ऐसा है ना? हाँ ऐसे है। तो इस चीज को रोकने वाला, यूनिवर्सिटी कमीशन को अपॉइंट करने वाला कर्जन ही था। ठीक है, यूनिवर्सिटी कमीशन को अपॉइंट करने वाला कर्जन ही था। इसने इंडियन यूनिवर्सिटी एक्ट 1904, 1904 में यूनिवर्सिटी एक्ट पास किया। ठीक है, हालांकि उसके इस एक्ट की काफी ज्यादा, यस ऐसे हैं कई सारे। मेरा एक फ्रेंड है, राइट, यूपीएससी एस्पिरेंट था, मेरे ही साथ दे रहा था।
तो मैं तो एम ए इंग्लिश कर रहा था, बड़ा पढ़ा मैंने, वर्ड्सवर्थ से लेकर के विलियम शेक्सपियर और पता नहीं कहाँ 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 कहाँ, मैं बहुत पढ़ा हूँ। तो उसने मुझे ऑफर दिया कि सर एक यूनिवर्सिटी है, बीस हजार रुपये लेगी, सर्टिफिकेट देगी। हम कहें रहने दो भाई, हम तो परीक्षा दे के पास कर लेंगे, ठीक है। अच्छा कोई बात नहीं, प्रमोट हुए हैं वो अलग बात है, बट उस समय सोच लो कि उस समय एग्जाम ही नहीं होती है, ऐसी यूनिवर्सिटी है, आपको जाना ही नहीं है, बस पैसा दीजिए घर पे सर्टिफिकेट, ठीक है। तो इसके लिए इसने 1904 में एक <laughs> एक इसी प्रकार के इंडियन यूनिवर्सिटी एक्ट पास किया। हालाँकि कर्जन का आपको लग रहा होगा कि इसने अच्छा काम किया था, इसने अच्छा काम नहीं किया था। कल की क्लास में, in the yesterday's class I taught you one thing कि जो भी नेशनलिस्ट आए उन्होंने शिक्षा को अपने हिसाब से करने की कोशिश की थी। कलकत्ता एजुकेशन काउंसिल बनी थी, राइट। दयानंद एंग्लो वैदिक जो काफी पहले से चल रहा था, कई स्कूल खोले गए थे, कई सारे यूनिवर्सिटीज कॉलेजेस स्कूल खोल रहे थे जिसमें राष्ट्रवाद की पढ़ाई होती थी। कर्जन का ध्यान भारत के यूनिवर्सिटी में शिक्षा को सही करना नहीं था, उसका ध्यान इसी पे था कि ये जो एक्टिविटीज हैं इसको रोका जाए। समझ रहे हैं आप लोग? देखो कश्यप ने यही बात लिख दी <laughs> जो मैं बता रहा हूं, कश्यप ने यही बात लिख दी। उसका क्यों उसने यूनिवर्सिटी कमीशन बिठाया, यूनिवर्सिटी एक्ट क्यों बिठाया? क्योंकि जिसमें जिन यूनिवर्सिटी स्कूल में क्रांति की पढ़ाई होती थी, राइट, उन स्कूलों को कंट्रोल करना था गवर्नमेंट के द्वारा, इसलिए इसने ये काम किया, ठीक है। हाँ, अपने फायदे के लिए किया था। अभी तो हमको बड़ा अच्छा लग रहा है। Gurudas Banerjee, Calcutta High Court जज and a member of the commission, had given his dissent note in the report. हालाँकि कमीशन के लिए गुरुदास बनर्जी कलकत्ता हाई कोर्ट के जज थे और कई सारे मेंबर ने इसके लिए ना कहा था, अपनी, अपनी असहमति प्रकट की। पूरे भारत में पब्लिक ने भी इसका तिरस्कार किया कि नहीं नहीं ऐसा नहीं होना चाहिए, लेकिन उसका तो अपना फायदा देख रहे थे। बोला तुम राष्ट्रवाद की पढ़ाई करते हो, क्रांतिकारी बनाते हो, तो रुको तुमको यहीं से कंट्रोल कर देते हैं। हालाँकि जो उस समय गलत था आज फायदे की चीज है कि नहीं? अगर यूजीसी न रहे तो बहुत सारे ऐसे ही कुकुरमुत्ते टाइप के आपको कॉलेजेस खुल जाएँगे, यूनिवर्सिटीज खुल जाएँगी। उस समय जो चीज गलत थी आज फायदे की है नहीं है, है ना?
ठीक है। So the aim of the act was to bring the university under the supervision of the government and it served its purpose. इसका मुख्य ध्येय क्या था? विश्वविद्यालयों को सरकार की निगरानी के अधीन लाया जाना। He wanted that the he should control the universities. Government should look after that what's happening into the universities. आराम से। और बाद में भाई इसने अपने उद्देश्य की पूर्ति कर ली। हाँ, आर्मी में 1902 में एक लॉर्ड किचनर आया। Lord Kitchener commander in chief था 1902 में। कर्जन के कहने पे इसने आर्मी में बहुत सारे रिफॉर्म किए। आर्मी को, Indian army was divided into two commands. Command जानते हो क्या होता है? भारत में जितनी भी आर्मी है ना, तो भाई भारत बहुत बड़ा है। अब एक कमांडर दिल्ली में बैठा बैठा ही कैनट कंट्रोल एवरीथिंग एल्स। तो भारत के पूरे आर्मी को आज के समय में लगभग कितने कमांड्स में? सेवन कमांड्स हैं आर्मी की या फाइव कमांड्स हैं? फाइव कमांड्स हैं, बताइएगा। फाइव कमांड्स में बांट दिया गया है। अब जैसे, जैसे आज के समय में कमांड बांट दिए गए हैं, वैसे ही उस समय में भी कमांड को बांट दिया गया था। दो कमांड थी, एक उत्तरी कमांड थी और एक दक्षिणी कमांड थी। There was only two commands. दो कमानों में विभाजित किया गया, उत्तरी कमान और दक्षिणी कमान। किसने किया था भाई? Lord Kitchener. प्रत्येक डिवीजन में तीन ब्रिगेड्स थे। अब सेना में इस प्रकार कमांड होता है, कमांड में डिवीजन होती है। सेवन कमांड्स है, वेरी गुड, सेवन कमांड्स है। तो ये छोटे मोटे इंफॉर्मेशन है, आ, इसको रखा कीजिए आप लोग। सेवन है, वेरी गुड, ठीक है। सेना में सेवन है, सेवन है। सेवा, सेना के प्रत्येक डिवीजन में तीन ब्रिगेड्स थे, ठीक है। हर एक डिवीजन में तीन ब्रिगेड होने थे, जिसमें कि दो भारतीय बटालियन रखी जाती थी जिसमें भारतीय फौजी होते थे और एक अंग्रेजी बटालियन शामिल थी। मतलब सेना को इसने खूब खूब ज्यादा बहुत अच्छे तरीके से रिफॉर्म किया। भारत में कई सारी फैक्ट्रीज, भारत में कई सारे, नहीं मुझे नहीं पता है कश्यप, इसीलिए तो मैं पांच बोल रहा था, मुझे नहीं पता है, ठीक है। <laughs> बट ये सब, ये सब याद रखना चाहिए, ये सब याद रखना चाहिए जरूर, ठीक है। नहीं नहीं भाई, मुझे कैसे पता होगा, मुझे नहीं पता है। <laughs> चलो, so the factories were established in India to produce guns, gunpowder and rifles, and the army was equipped with latest weapon. Bharat में सैन्य हथियार, बंदूक, बारूद, राइफल, भारत में कई सारे, आप, आपको पता है भारत में ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज हैं, ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज कानपुर में भी है शायद, ठीक है, कानपुर में है, कई जगहों पे ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज हैं, ऑर्डिनेंस इक्विपमेंट फैक्ट्रीज OEF कहते हैं, जहां पे हथियार बनते हैं आर्मीज के लिए। ये सारी शुरुआत किसने कराई थी? इसी ने। कई सारे फैक्ट्रीज को उसने लगवाया जिसमें कि लेटेस्ट वेपन्स बनते थे, ठीक है। Okay, to increase the efficiency of the soldiers every battalion was subjected to severe test. OEF है वो, हाँ, ऑर्डिनेंस इक्विपमेंट कानपुर में है। To increase the efficiency of the soldiers, जितने भी सैनिक थे उनको एक पूरे बटालियन को गुजरना पड़ता था किचनर टेस्ट से। आज भी आप पाओगे कि मेरी उम्र भाई मतलब काफी हो गई है, अंशिका जय हिंद, जितने उम्र में आपका ये वायसराय बना था मेरी उम्र उतनी ही है, राइट। लेकिन उसी का नतीजा है कि जो किचनर टेस्ट आया था उसकी वजह से हर एक तीन महीने में आई है, I need to prove myself irrespective of the rank. जितने भी सेना में लोग हैं सबको भागना पड़ता है, तीन महीने में अपने आप को प्रूव करना पड़ता है that whether you can run, whether you are fit physically और नॉट। एक दो तीन चार पांच छह, very good very good Awadhesh साहब, ठीक है। सो मतलब ये किचनर टेस्ट कहते हैं, किचनर टेस्ट कि हर एक जवान को, हर एक अफसर को फिट होना पड़ता है। इसने ये शुरुआत कराई थी। जुडिशरी में भी इसने बहुत काम किया था। नंबर ऑफ जजेस of Calcutta high court was increased. Calcutta के हाई कोर्ट के जजों की, कलकत्ता हाई कोर्ट, हालांकि कलकत्ता में सुप्रीम कोर्ट भी था, आप लोगों को पता होना चाहिए। तो इसने क्या किया कि नंबर ऑफ जजेस इसने बढ़ा दिए थे।
और भी जो छोटे-छोटे जो दूसरे जज थे हाई कोर्ट्स में, जो सबॉर्डिनेट कोर्ट्स थे, सब जगह पे जजों की संख्या बढ़ा दी गई थी। Indian code of civil procedure, India भारतीय नागरिक प्रक्रिया संहिता को भी संशोधित, संशोधित किया गया था। अंशिका जय हिंद। मॉन्यूमेंट एक्ट 1904, अब देखो इसी की वजह से 1904 में एक आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट को एस्टेब्लिश किया गया। इसी आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने आपको पता है कि बाद में 1920-21 में जाकर के 21-22, राइट, हड़प्पा मोहनजोदड़ो की सभ्यताओं की खोज की और कई जगहों पे खुदाई वगैरह पे हुई, ठीक है। तो ये मॉन्यूमेंट एक्ट 1904 पास करने वाला यही था। ओके, जय महाकाल। हाँ, so it was assigned the responsibility of the repair, restoration, restoration, protection of historical monument. Monument act 1904 के द्वारा जो आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट बनी, राइट, पुरातत्व विभाग बना, उसका काम था कि जितने भी मॉन्यूमेंट्स हैं, हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट्स, वेरी गुड, उनका मरम्मत, जीर्णोद्धार और उनका संरक्षण किया जाए। तो इस प्रकार आप देख रहे हो सर, सारा चीज तो अच्छा ही कर रहा है, बुरा क्या किया है इसने, बुरा अभी आएँगे। रिफॉर्म्स इन वेरियस फील्ड्स, हाँ, उसने अपने जगहों पे भी, एक तो उसने भाई ब्रिटिश इंडिया में ही सुधार किए, साथ ही जितने भी नेटिव रूलर्स थे, प्रिंसली इंडिया था, वहां के भी शासकों को कहा कि किसानों और बाकी सारे जो फायदे की चीजें हैं जो जनता के लिए, वो अपने स्टेट में भी लाएं। तो ये सब हो गया इसका अच्छा काम। And urged the provincial government to open museum for the safe preservation of rare objects. Provinces को भी इसने कहा कि भाई संग्रहालय बनाइए जहां पे दुर्लभ वस्तुएं सुरक्षित की जा सकें। ये देखो अंतिम चीज, हमारे यहां भोजपुरी में एक कहावत कही जाती है, राइट, भोजपुरी में कहावत कही जाती है कि जो है ना, सराहल बाछी लुगा चबाली, राइट। इसका मतलब क्या होता है पता है आपको? इसका मतलब है कि जिस बछड़ी, ब-, गाय का जो बछड़ा होता है, जो लेडी होती है, ब-, उसको बछड़ी कहते हैं, बछड़ी या बाछी। तो जिसकी ज्यादा सराहना करो वो क्या करती है, वो साड़ी चबा जाती है। <laughs> ठीक है, तो इसने अब देखो क्या किया है, कश्यप को पता है।
देखो देन अब ये सारा काम वो अच्छा कर रहा था, सारा काम अच्छा कर रहा था। The partition of the undivided Bengal Presidency in 1905 was one of the Curzon's most criticized moves, which triggered widespread opposition not only in Bengal but across India and gave impetus to the freedom movement. सारा काम जबरदस्त सराहना वाला किया। अब समय आ गया है कि वो साड़ी चबाएगा। <laughs> अच्छा, पहली बार दीप्ति को नहीं पता है, चलिए पूछिएगा, दादी वादी जी को पता होगा। हमारे यहाँ कहा जाता है कि सराहल बाची लुगा चुबाली, ठीक है, कि जिसका, जिसकी ज्यादा सराहना करो वो कुछ ऐसा काम कर देगा कि सारा किए धरे पे पानी फेर देगा। वो काम अभी सुनो, इसने क्या किया, आपको ये पता है कि हर एक जगह पे, आप में से हो सकता है कोई बंगाली हो, हर एक जगह पे आज भी देश स्वतंत्र हो चुका है, बट आज भी बंगालियों को कहा जाता है कि बंगाली कमजोर होते हैं। All of you know this. हर एक जगह पे कहा जाता है कि बंगाली कमजोर होते हैं, ठीक है। बंगालियों के उनकी बोली की वजह से बंगालियों के मर्दों को कहा जाता है अफेमिनेट होते हैं, यानी कि औरतों टाइप के स्वभाव होते हैं। अभी भी, आज भी आप लोग करते हैं, हमारे यहाँ पे भी कहा जाता है बंगाली है क्या करेगा। हमारे यहाँ बिहार में, इधर यूपी में चले जाओ, अरे बंगाली है एक जहाँ पर मारेंगे चले जाए, ऐसे कहते हैं। यू नो वाई? बिकॉज ये लोग, ये जो सोच है ना हमारे मन में, अच्छा कोई बात नहीं, मैंने अंशिका, मैं कहना चाहता था कि जिसकी ज्यादा सराहना करोगे कि कर्जन ने बड़ा अच्छा काम किया, कर्जन ने बड़ा अच्छा काम किया है, कर्जन कुछ ऐसा गंध कर जाएगा <laughs> राइट कि साले लोग उसको गाली दे रहे होंगे, <laughs> वो हम ये कह रहे हैं, ठीक है। तो जो लोगों के दिमाग में माइंडसेट है, सराहना नहीं पता है आपको, सराहना मतलब अप्रिसिएट। अंशिका बहुत अच्छी है, अंशिका बहुत पढ़ाई करती है, अंशिका डेली आकर के चॉकलेट <laughs> तारीफ, ठीक है, तो ये होता है। तो कर्जन की हमने बड़ी सराहना कर दी, अब देखो कर्जन क्या करता है। Very good, very good, very good. अब देखो हुआ क्या कि भाई आज भी कंट्री में एक मोशन देखते हो कि बंगालियों को कमजोर कहने का। बंगालियों को कमजोर आपको पता है क्यों कहा जाता है? It was the mindset which actually started during this Indian national movement. जब शिफ्ट हो रहा था ना, जब शिफ्टिंग हो रही थी, जब नरम दल से गरम दल आ रहा था, उस समय अंग्रेज डरे हुए थे, क्योंकि अंग्रेजों का मुख्य केंद्र कहां पे था? बंगाल में था। और बंगाली भाई बारूद थे। क्या थे? बंगाली बारूद थे। हर एक जगह पे आप, मतलब सिर्फ बंगाल नहीं था, बंगाल, बिहार, उड़ीसा, वो तो सब बंगाल ही था।
राइट, आसाम के कुछ हिस्से, तो वहाँ के लोग कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ ब्रिटिश सरकार के अगेंस्ट में करते रहते थे। अंग-, अंग्रेजों ने क्या किया कि बदनाम किया इन बंगालियों को। अंग्रेज डरे हुए थे, अंग्रेज डरे हुए थे। और देखो बंगाल बहुत बड़ा था, Bengal was having a portion of even आपका देखो आसाम, आज का आसाम, पूरा बांग्लादेश, पूरा बिहार, झारखंड, पूरा का पूरा उड़ीसा, छत्तीसगढ़ के कुछ हिस्से, इतना बड़ा भाई बंगाल था, इतना बड़ा बंगाल था। तो बंगाल में एडमिनिस्ट्रेशन की प्रॉब्लम होती थी, बंगाल में प्रशासन की, आप जानते हो आज भी छोटे-छोटे जैसे, अ, बिहार को तोड़ करके बिहार और झारखंड बना दिया गया, उत्तर प्रदेश को तोड़ करके उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड बना दिया गया, आपके, अ, आंध्रा को तोड़ करके आंध्रा और तेलंगाना बना दिया गया, छत्तीसगढ़ को तोड़ करके छत्तीसगढ़, अ, सॉरी मध्य प्रदेश को तोड़ करके मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ बना दिया गया। क्यों किया गया? एडमिनिस्ट्रेटिव पर्पस के लिए, एडमिनिस्ट्रेटिव ईज के लिए, ताकि प्रशासनिक कार्य आसानी से हो सके। तो बंगाल की इतनी बड़ी सीमा थी कि बंगाल को लेकर के the British government, not only Curzon, Curzon से पहले वाले लोग भी, कर्जन से पहले वाले लोग भी इस चीज के बारे में सोच रहे थे। हाँ कश्यप, डोंट वरी, मैं उस चीज पे पहुँच रहा हूँ। तो इससे पहले वाले लोग उस जगह पे पहुँच रहे थे, सोच रहे थे कि भाई बिल्कुल बिल्कुल घर भी टूटता है, राइट। तो मैं ये कह रहा हूँ कि उससे पहले वाले लोग सोच रहे थे कि बंगाल का विभाजन हो, लेकिन द इससे पहले वाले they were only telling that Bengal को खाली एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट के रूप में बांटा जाए, खाली एडमिनिस्ट्रेशन दो कर दिया जाए, जगह वही रहेगी। लेकिन कर्जन ने क्या हुआ कि कर्जन ने पूरे बंगाल का, पूरे पूर्वी बंगाल का, यानी बांग्लादेश वाले हिस्सों में गया वो, राइट, पूरे बांग्लादेश वाले हिस्सों में गया और पूरे बंगाल का उसने दौरा किया। और जब वो कलकत्ता वाले हिस्सों में आया, जो वेस्टर्न मतलब आज का पश्चिमी बंगाल है, बिहार वाले हिस्सों में गया और उड़ीसा वाले हिस्सों में गया, तो उसने दो चीजें पाई। क्या पाया उसने? उसने पाया that the eastern Bengal which was having the majority of the Muslims was actually very poor and they were mostly into the support of British. ध्यान दीजिएगा आकांक्षा, कल आपने मुझसे एक क्वेश्चन पूछा है, you are there in the class?
आप क्लास में हैं? तो उन्होंने ब्रिटिश सरकार के प्रति उतना ज्यादा रोष नहीं दिखाया। But when he came into the western, western part, what could he find? He could find कि द पीपल्स, हाँ ठीक है, उसने पाया कि भाई यहाँ के लोग ब्रिटिश सरकार के एकदम मतलब विरोध में है, नेशनलिज्म यहीं फैला हुआ है। तो उसने उस चीज के ऊपर सोचा क्या प्रॉब्लम है, क्या प्रॉब्लम है, तो फिर उसको प्रॉब्लम पता चली। प्रॉब्लम की जड़ आकांक्षा के क्वेश्चन में है, ठीक है, आकांक्षा के क्वेश्चन में है। तो आकांक्षा का क्वेश्चन क्या था कि सर 1857 के टाइम में, 1857 में, 1857 हम किसकी बात बोल रहे हैं? रिवोल्ट की। रिवोल्ट ऑफ 1857, रिवोल्ट ऑफ 1857 के दौरान देखा गया था कि mostly, mostly Muslims were against, Muslim were against the British. ज्यादातर मुस्लिम ब्रिटिश के अगेंस्ट थे। वहीं पे आप देखोगे most of the Hindu traders, most of the Hindu traders, जितने भी हिंदू ट्रेडर्स थे वर हेल्पिंग ब्रिटिश, वो ब्रिटिशों की सहायता कर रहे थे। अब भैया 1857 खत्म हुआ तो अंग्रेजों ने यह बात दिमाग में नि-, अ, निकाली कि ये जो मुस्लिम है वही चोर हैं। बहाबी आंदोलन वगैरह आप तो देख लो, या फिर उस समय, अम, क्या नाम है, कौन से, कई सारे आंदोलन जो उ-, अ, उधर हो रहे थे, वो सारे आंदोलन में आप पाओगे कि बंगाल, बिहार, उड़ीसा, झारखंड, हाँ उधर, अ, जो पूर्वी बंगाल के मुस्लिम बहुत ही, हाँ अलीगढ़, अलीगढ़ तो बाद में हुआ है। तो अच्छी तरीके से क्या हुआ कि रिवोल्ट ऑफ 1857 में मुस्लिम ब्रिटिश के अगेंस्ट थे, कई सारे हिंदू ट्रेडर्स ने ब्रिटिशों की सहायता की थी। इसलिए आफ्टर 1858 अंग्रेजों ने बनाया कॉन्स्पिरेसी थियरी। क्या है? कॉन्स्पिरेसी थियरी, यानी षड्यंत्र सिद्धांत। उसके द्वारा पाया कि भाई हर एक जगह पे चोर मुस्लिमें हैं, हर एक जगह पे प्रॉब्लम किसको है भैया? मुस्लिम को है, राइट। मुस्लिमों ने ही अठारह सौ सत्तावन कराया है और इसलिए अंग्रेजों ने अगले 20 सालों तक, 20 सालों तक कोई भी फायदा नहीं दिया। 1875, 1885, राइट, कोई भी फायदा इनको मुस्लिमों को नहीं दिया था। इसीलिए specially into the Bengal region, the areas which were there into the east, आपके क्वेश्चन को मैं बता रहा हूं, डोंट वरी, मैं मैं आ रहा हूं आकांक्षा, मैं आ रहा हूं। तो जो एरिया जो पूर्व में थे वहां पे, वहां पे बहुत ज्यादा कोई भी एजुकेशन नहीं आई थी, खेती वेती भी बहुत डाउन थी, फैक्ट्रीज एस्टेब्लिशमेंट जो भी बनी थी वो कलकत्ते में बनी थी, यानी मुस्लिम बाहुल्य इलाकों पे ध्यान कम दिया गया था। अब हुआ क्या कि जब वो घूमा, हमारा Lord Curzon पूरे पूर्वी बंगाल वाले हिस्सों में घूमा, हाँ, सर्वे किया, तो उसने पा, पाया कि भाई मुस्लिमों की हालत बड़ी खराब है। साथ ही कुछ वो मुस्लिम नेताओं से मिला, उस मुस्लिम नेताओं ने बहुत ही सपोर्ट दिखाया कि सर हमारे लिए कुछ करो, सारा फायदा उधर पूर्वी पश्चिमी बंगाल वाले ले लेते हैं। तब उसके दिमाग में बात आई कि अच्छा ये तरीका है जहां से हम बंगाल को, बंगाल के अंदर भाई भले बंगाली बंगाली एक हैं, लेकिन बंगाल को हम इसी नाम पे तोड़ सकते हैं, बंगाल को इसी नाम पे तोड़ सकते हैं हिंदू मुस्लिम करके। इसीलिए उसने वही चीज का फायदा उठाया और सबसे पहले क्या किया, बंगाल को हिंदू और मुस्लिम बांटना चाहता था तो कहीं और से बांट देता। क्या किया उसने, उन जगहों से बांटा जहां पे हिंदू मुस्लिम, जहां पे नंबर सुन के थे, हिंदू मुस्लिम के नंबर ज्यादा थे, मुस्लिमों को मुस्लिम वाला हिस्सा कर दिया, हिंदुओं को हिंदू वाला हिस्सा किया। उससे क्या फायदा हुआ? उससे यह फायदा हुआ उसको कि बंगाल में जो नेशनलिज्म की लहर दौड़ रही थी, तो जो बंगाली स्पीकिंग पीपल थे उनको वो अपने ही स्टेट में, अपने ही स्टेट में वो माइनॉरिटी हो गए, क्योंकि जो पश्चिम बंगाल बना, पश्चिम बंगाल वेस्टर्न बंगाल बना, उसमें प-, वेस्टर्न बंगाल था, उसमें हमारे उड़ी-, उड़ीसा के लोग थे, उसमें हमारे बिहार के लोग थे, उसमें हमारे छत्तीसगढ़ के कुछ हिस्सों के लोग थे। समझ रहे हैं आप लोग? यानी कि अब उसने बंगालियों को, जो हिंदू बंगाली थे, उसको माइनॉरिटी कर दिया।
और उधर मुस्लिम जो थे, मुस्लिम वाला उनको एक साथ कर दिया। अब जो ईस्टर्न बंगाल के जो मुस्लिम थे उन्होंने इस बंगाल विभाजन का पूरा सपोर्ट किया। क्या किया? पूरा का पूरा सपोर्ट किया। क्यों? क्योंकि उनके लिए एक एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट मिल रही थी, उनके लिए अंग्रेज कुछ कर रहे थे, उनके लिए अंग्रेज एक नई जगह ढाका बना रहे थे जहां पे हो सकता है फैक्ट्रीज, हो सकता है स्कूल खुले। लेकिन ये जो पूरा पूरा बंगाल था, इनको क्या प्रॉब्लम थी? उनके लिए उनका एक हिस्सा कट रहा था। तो मेन सोच Lord Curzon का क्या था कि बांट दिया जाए ईस्टर्न एंड वेस्टर्न बंगाल को, ताकि बंगालियों में जो ये राष्ट्रवाद की लहर दौड़ रही है, you know the thing which is running into the mind of the Bengalis that they are actually going up nationalism, why not to, why not to cut it with the sword of divide and rule. इसको हिंदू मुस्लिम के नाम पे क्यों ना बांट दिया जाए। मुस्लिमों ने इसका पूरा समर्थन किया। जो आज बांग्लादेश के मुस्लिम हैं या पूर्वी बंगाल के मुस्लिम हैं, बंगाल विभाजन का सपोर्ट किया। हालांकि जो पश्चिमी बंगाल में जो मुस्लिम थे, जो पढ़े लिखे शिक्षित थे, जो नेशनलिज्म को समझ रहे थे, उनको इससे परेशानी हुई। ऑल ऑफ यू क्लियर क्या मोटिव था? आकांक्षा, आपको आपका जवाब मिला? एनीवन जिसको अभी डाउट है, या इंग्लिश में किसी को अभी डाउट है, बोलिए। बंगाल विभाजन, एनीवन जिसको अभी मन में थोड़ा शक संदेह है? हम यही तो कहने की कोशिश कर रहे थे, बस हम भी यही कह रहे हैं आकांक्षा। मैं इसमें आपको सारी बातें, अ, ओपन करके कहा, ठीक है। आगे चलें, चलिए, ये तो हो गई कहानी सुनी आपने, ठीक है। तो Curzon's roles in the partition of Bengal, बिल्कुल मुस्लिम ने उसका फेवर किया था क्योंकि मुस्लिमों को प्रॉफिट हो रहा था, बिल्कुल ठीक है। सो सु, अ, सुनिए, Curzon's role in partition of Bengal, yes, नहीं नहीं आकांक्षा नहीं, हम, हम नकल नहीं उतार रहे हैं, हमने बस ऐसे ही बोलने की कोशिश की। ये, ये मेरा तरीका है, डोंट वरी। मैं, आपने बहुत अच्छी चीज़ पकड़ी थी, मैंने उसमें हो सकता है कि अगर एक आध जगह रही होंगी, अ, उसको मैंने करेक्ट करने की कोशिश की है कि भाई इससे ईस्टर्न बंगाल को, वेस्टर्न बंगाल को क्या-क्या नुकसान, अ, हुआ होगा। See, Curzon's role in the partition of Bengal. Bengal was the most populous province of India with around 8 crore people. Bengal की लगभग जनसंख्या 8 करोड़ थी, 8 करोड़ थी बंगाल की जनसंख्या, और भारत का सबसे अधिक आबादी वाला प्रांत था उस समय वो। It comprise the present day state of West Bengal. ध्यान दो उसमें क्या-क्या जगहें थी। आज का उसमें वेस्ट बंगाल था, बिहार था, छत्तीसगढ़ का भी हिस्सा था, उड़ीसा था, आसाम था और पूरा बांग्लादेश था। इन जुलाई 1905 कर्जन ने अनाउंस किया partition of the undivided Bengal presidency, कि बंगाल का विभाजन होगा, बंगाल का विभाजन होगा। उसने कहा कि ईस्ट बंगाल और आसाम दोनों मिलाकर के एक नया प्रोविंस बनेगा, जहां पे लगभग साढ़े तीन दशमलव एक करोड़ लोग क्या थे, 3.1 crore with a Muslim Hindu ratio of three is to two. जरा सोच लो कि यहां की पॉपुलेशन कितनी थी, साढ़े तीन करोड़ या 3 करोड़, जिसमें से लगभग दो करोड़, दो करोड़ मुस्लिम थे, 2 करोड़ मुस्लिम थे एंड 1 करोड़ हिंदू थे, 1 करोड़ हिंदू थे। पूरा बंगाल 8 करोड़ था। जो पूर्वी बंगाल आसाम बन रहा था, यानी बांग्लादेश और जो आसाम बन रहा था, वहां पे सा-, 3.1 करोड़ था, 3 करोड़ 10 लाख। वहां पे 2 करोड़ मुस्लिम होंगे, 1 करोड़ हिंदू होंगे। जबकि वेस्टर्न बंगाल, जिसमें वेस्टर्न बंगाल, बिहार, उड़ीसा थे, वहां पे ज्यादातर हिंदू मेजॉरिटी थी। The West Bengal province was overwhelming, overwhelmingly Hindu. वहां पे हिंदू मेजॉरिटी थी, हिंदू सर्वाधिक थे। Then although, although the British claimed the partition was to make the administration of the large region easier, हमने आपको अभी अभी क्या बताया, हमने आपको कहा, हमने आपको कहा कि ब्रिटिशों ने ऐसा कहा, अंग्रेजों ने दावा किया कि विभाजन किस लिए कर रहे हैं, बड़े क्षेत्र के प्रशासन को सुविधाजनक बनाने के लिए कर रहे हैं। They claim that the partition was to make the administration of the large region easier.
It was clear to the Bengal Congress and patriotic Indians, लेकिन यह बात कांग्रेस और देशभक्त भारतीयों को स्पष्ट थी कि कर्जन क्यों कर रहा है, कर्जन ऐसा क्यों कर रहा है। Curzon's actual motive was to crush the increasingly loud political voice of literate class in the province and to provoke religious strife and opposition against them. सारे लोगों के दिमाग में यही बात आई कि कर्जन के दिमाग में है कि बंगाली सबसे ज्यादा वोकल हैं, तो आगे से आप में से कोई भी बंगालियों को कमजोर कहे तो इस बात को जान लेना कि देश के शुरुआती दौर में इंडियन नेशनल मूवमेंट जब स्टार्ट हुआ है, जितना ज्यादा बंगालियों ने विद्रोह किया उतना ज्यादा विद्रोह किसी ने नहीं किया है, राइट। और जो आप कहते हैं बंगाली कमजोर हैं, वो आप इसीलिए कहते हैं क्योंकि आपको अंग्रेजों ने ये बात बताई है, ठीक है। तो आगे से इस चीज का ध्यान रखें। And to provoke religious strife and opposition against them. तो भाई कर्जन ने, कर्जन का मोटिव क्या था कि जो हिस्सा, जो लिटरेट क्लास इस प्रोविंस में, पूरे बंगाल में बड़े तेजी से उभर रहा था अंग्रेजों के अगेंस्ट में, उसको रोका जा सके, उसको रोका जा सके। और वहां पे क्या, वहां पे बीच में फूट डालो की, मतलब धार्मिक संघर्ष और विरोध की शुरुआत की जा सके, ठीक है। नहीं आकांक्षा, मैं बहुत जगह पे लोग बोलते हैं ये, इसलिए मैं बोल रहा हूं, ठीक है। चलो, However, the protest against the part-, partition did not remain confined in this class alone. हालांकि बंगाल का विभाजन सिर्फ बंगाल तक ही सीमित नहीं था। कहां कहां पे चला? पूरे भारत में कई जगहों पे आप देख लो, आंध्रा वाले हिस्सों में, उधर आपको पंजाब प्रांत में, कई जगहों पे बंगाल विभाजन के बारे में लोगों ने आवाज उठाई। हाँ बिल्कुल, ये आप देख पा रहे हो, कैन यू सी दिस? आपको जो दिख रहा है, आपको जो हिस्सा ये दिख रहा है पूरा का पूरा मैप देख रहे हैं आप, ओके, ये देख लो, ये पूरा का पूरा हिस्सा जो आप देख रहे हो और इसमें जो रेड दिख रहा है, रेड, ठीक है, ये जो आप देख पा रहे हो ये पूरा का पूरा ईस्टर्न बंगाल, ये जो रेड वाला है इसमें हमारा वेस्ट बंगाल है, इसमें क्या है, हमारा वेस्ट बंगाल है, आज का वेस्ट बंगाल, आज का बिहार, आज का उड़ीसा और थोड़ा सा अ पार्ट ऑफ छत्तीसगढ़ इसमें है, अ पार्ट ऑफ छत्तीसगढ़ इसमें था। ये जो आप पूरा ग्रीन वाला हिस्सा देख रहे हो ये आज का बांग्लादेश है, आज का बांग्लादेश है। और ग्रीन याद रखना यहां पे भाई मुस्लिमों का कलर है, इसलिए यहां पूरा मुस्लिम मेजॉरिटी है। 58% मुस्लिम मेजॉरिटी थी इस जगह पे, ठीक है। बांग्लादेश है और यहां पे आसाम आपको लिखा दिख रहा है, आसाम है। 1905 में, अक्टूबर 1905 में इसको विभाजित कर दिया गया था, ठीक है। चलो Partition of Bengal देखते हैं। Lord Curzon announced the partition of Bengal on 16 October 1905। Lord Curzon, Lord Curzon, Lord Curzon बड़े अच्छे काम किए और Lord Curzon ने अंत में जो काम करना था वो काम कर गए 16 अक्टूबर 1905 में। बंगाल को बांट दिया, दो भागों में बांट दिया। पहले भाग में पूर्वी बंगाल और आसाम थे जिसकी राजधानी ढाका थी, और दूसरे भाग में बंगाल के पश्चिमी भाग, मतलब आज का पश्चिम बंगाल, बिहार और उड़ीसा था जिसकी राजधानी कलकत्ता थी। तो अगर मैं बिहारी हूं, और इनफैक्ट मैं हूं, तो पहले हम भी इसी बंगाल के हिस्से रहे होंगे, ठीक है। पूर्वी बंगाल और, आ, हम, हम पश्चिमी बंगाल के हिस्से रहे होंगे, मतलब पश्चिमी भाग बिहार और उड़ीसा, इन सब की राजधानी कलकत्ता थी। Why British government opted for partition? अंग्रेजों ने क्यों किया पार्टीशन? ब्रिटिश सरकार ने विभाजन क्यों किया?
ठीक है, तो पहला वही बहाना, क्या बहाना? एडमिनिस्ट्रेटिव इनकन्वीनियंस होती है, बहुत बड़ा स्टेट है, बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है, देखिए सब कुछ ध्यान में नहीं दे पाते हैं, थोड़ा सा छोटा रहेगा तो आ-, आसानी से, आसानी से हम लोग यहाँ पे ध्यान दे पाएंगे। हाँ, अच्छे काम करते करते कारनामे कर दिए। British government put forward the cause of administrative inconvenience. कहा कि एडमिनिस्ट्रेशन में, प्रशासन में बड़ी सुविधा होती है, बड़ी असुविधा होती है, इनकन्वीनियंस होती है। Partition of Bengal इसलिए हम कर रहे हैं। But the real intention was different. Real intention क्या है भाई? दो द बंगाल प्रोविंस, अब तो रियल इंटेंशन पता चल गया, फूट डालो और राज करो। बंगाल में राष्ट्रवाद सबसे ज्यादा उभर रहा था, बंगाली खूब खूब आगे निकल रहे थे। तो अब कहा कि अब बंगाल को तोड़ना है और बंगाल को तोड़ दिया। Bengal province was in big area, uh, was big in area, but the main objective of British is to divide the population on religious line. क्या किया? मेन था कि to divide the population on religious line, Hindu and Muslim. कि बंगाल में बीच में सबसे पहले क्या इनका मेन उद्देश्य क्या था? धार्मिक तर्ज पर आबादी को विभाजित कर हिंदू और मुस्लिम के बीच में फूट डाल देना। ठीक है, फूट डाल देना। क्यों? Why? But why the policy of divide and rule? यह प्रश्न उठता है ना, क्यों सर, क्यों नहीं दूसरे जगहों पे बांट दिया? फूट डालो और राज करो की नीति क्यों? क्यों? This was the master stroke of the British, master stroke of the British to, to weaken the spirit of nationalism amongst the, the Indians. सबसे बड़ा रीजन था कि भाई स्पिरिट ऑफ नेशनलिज्म और सबसे ज्यादा फैल रहा था कहां पे? बंगाली लोगों में। बंगाली, बिहारी, उड़ीसा, इधर खूब ज्यादा मतलब तबाही मचाए हुए थे। क्यों? क्योंकि वो डायरेक्ट अंडर कंट्रोल थे, डायरेक्ट अंडर कंट्रोल थे। इनफैक्ट बहुत सारी जगह डायरेक्ट अंडर कंट्रोल थी, बट वो सीधे वायसराय के अंदर आ रहे थे, right? So spirit of nationalism बहुत फैल रहा था। अंग्रेजों को यह बात पता चल गई थी, they have learn the lesson of Hindu Muslim unity from the revolt of 1857। 1857 में भी हिंदू मुस्लिम एकता की बिसात देखी गई थी। आपको पता है, द दिल्ली, दिल्ली के अंदर हाँ, अठारह सौ सत्तावन के रिवोल्ट, वेरी गुड आकांक्षा। दिल्ली के अंदर भी पूरे दिल्ली में सेना का प्रशासन बख्त खान के हाथ में था, राइट। बहादुर शाह जफर के ही साथ एक व्यक्ति था जो उनका सेनापति था, बख्त खान। और बख्त खान के अंतर्गत, बख्त खान के अधीन हिंदू मुस्लिम बराबर तरीके से लड़ रहे थे, सारे सिपाही एक साथ लड़ रहे थे। अंग्रेजों को पता था कि अगर हिंदू मुस्लिम एक हो गए और नेशनलिज्म फैल ही रहा है तो धीरे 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 हमारा पत्ता साफ हो जाएगा। So they have learned a lesson of Hindu Muslim unity from the revolt of 1857. अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान, ठीक है, उन्होंने क्या देख लिया था? ऑलरेडी इस बात को देख लिया था कि किस प्रकार से लोगों में, लोगों में एकता है। दूसरी, कांग्रेस की नींव से भी हिंदू मुस्लिम एक हो रहे थे। भारत में slowly slowly the foundation of Congress and the role of all section, especially Hindu and Muslim leaders in developing the seeds of nationalism in India. वही अठारह सौ सत्तावन वाली घटना दोबारा से होने जा रही थी। कांग्रेस की वजह से, कांग्रेस जो राष्ट्रवाद का बीज बो रही थी, और आज जो है तथाकथित या सोशल मीडिया पे अगर आप देखते हैं तो कांग्रेस को लोग और राष्ट्रवादी कहते हैं, राइट, और राष्ट्रवादी कहते हैं, समझ रहे हैं आप लोग। तो जो कांग्रेस उस समय जो राष्ट्रवाद की बीज बो रही थी, हिंदू मुस्लिम फिर से यूनाइट हो रहे थे राष्ट्रवाद की वजह से। अंग्रेजों के अंदर बड़ा डर था। The English were frightened because they had seen that the, if the Hindu Muslim unite, they had seen that there was a 1857 revolt and now they were about to see something which was much bigger, जो उससे बड़ा हो सकता था, इसलिए अंग्रेज डर गए थे। ठीक है, सभी वर्गों खासकर हिंदू और मुस्लिम नेताओं की भूमिका को देखकर हिंदू मुस्लिम एकता का सबक सीख लिया था, इसलिए वे उसे तोड़ना चाहते थे। तो तोड़ेंगे कैसे भाई? बंगाल का विभाजन करके। Lord Curzon understood that the Bengali nationalism and how Bengal has become the center of revolutionary activities. अभी अभी हमने कहा कि भाई बंगाल को लोग आज भी कई सारे बंगालियों को कमजोर कहते हैं, इसलिए कहते हैं क्योंकि हम वो कहते हैं जो अंग्रेजों ने हमें सिखाया है। अंग्रेजों ने कहा कि बंगाली वीक हैं, इसलिए हम कहते हैं बंगाली वीक है। ठीक है, Lord Curzon ने यह बात बहुत पहले समझ ली कि बंगालियों की जो राष्ट्रभक्ति है वो जबरदस्त की थी। Bengal has become the centre of revolutionary activity. Bengal में जगह जगह पे क्रांतिकारी घूम रहे हैं, right. Hence the British government opted to apply the policy of divide and rule in Bengal with its partition.
इसीलिए ब्रिटिश गवर्नमेंट ने क्या किया कि पहली बार कोशिश की कि भाई इंडिया में डिवाइड एंड रूल को लगाया जाए इस पार्टीशन के माध्यम से। ठीक है, Bengali nationalism and how Bengal has become the centre of revolutionary activity. किस प्रकार बंगाल क्रांतिकारी गतिविधियों का केंद्र बन गया था। इसलिए ब्रिटिश सरकार ने बंगाल का विभाजन करके फूट डालो और राज करो की नीति लागू करने का विकल्प चुना। ठीक है, apply policy of divide and rule in Bengal with its partition. But Lord Curzon गलती कर गया। कैसे गलती कर गया? Lord Curzon सोचा बंगाल विभाजन कर देंगे, मुस्लिम साथ में हैं, इस बंगाल के पूरे मुस्लिम साथ में थे। अगेंस्ट में कौन था? अगेंस्ट में जो वेस्ट बंगाल के कुछ एक मुस्लिम होंगे और पूरा वेस्ट बंगाल, पूरे हिंदू इसके विरोध में थे। पूरे बिहार के, बंगाल के, हर एक जगह के, पूरे पूरे देश भर में हिंदू इसके विरोध में थे। और Lord Curzon miscalculated the strength of nationalism, बहुत गलत आकलन कर लिया Lord Curzon ने। After the partition the revolutionary activities has emerged more strongly than before. सोचा था कि बंद हो जाएगा राष्ट्रवाद, नहीं बंद हुआ, और ज्यादा होने लगा। खुदीराम बोस ने तुरंत बंगाल विभाजन के कुछ दिनों के बाद मुजफ्फरपुर, मेरी ससुराल है, राइट, उस समय बंगाल था, अभी बिहार है, मुजफ्फरपुर में बम मार दिया किंग्स फोर्ट के ऊपर, राइट। सिर्फ एक जगह पे नहीं, कई जगहों पे ऐसे बम धमाके, बम धमाके चलने लगे। पूरे बंगाल में स्वदेशी एवं बहिष्कार आंदोलन चलने लगा। 1905 से लेके 1908 तक चला बुरी तरीके से। वो सोचा था कि भाई कहाँ क्या कर दिया मैं, और तुरंत ही कर्जन को वापस बुला लिया गया। वहां पे क्राउन ने कहा कि अरे बेहुदे, तुमको क्या, क्या कितना बढ़िया काम कर रहा था, राइट, क्या कर दिया तुमने। कर्जन को वापस बुला लिया गया। After the partition the revolutionary activities has emerged more strongly than before. Curzon ने सोचा था राष्ट्रवादी गतिविधियां कम हो जाएंगी, पहले की तुलना में और अधिक मजबूती से उभरी, और चरमपंथी गरम दल वाले बिल्कुल ही सक्रिय भूमिका में आ गए। सविनय और यहां पे स्वदेशी, स्वदेशी मूवमेंट शुरू हो गया, स्वदेशी आंदोलन शुरू हो गया। इतना बड़ा आंदोलन पहली बार शुरू हो गया। The Swadeshi movement has not only become popular in Bengal. थोड़ा सा रुकिएगा, मतलब जो है परेशान नहीं होइएगा, क्योंकि थोड़ा सा और भी है इसमें, अभी इंपैक्ट भी जानेंगे, ठीक है कि हाँ।
Then the Swadeshi movement has not only become popular in Bengal but it also spread to other parts of the India. सोचा था सिर्फ बंगाल के अंदर राष्ट्रवाद को दबाना, ये क्या हुआ, बंगाल का विभाजन कर दिया, पूरा राष्ट्रवाद पूरे भारत में फैल गया। This had developed a sense of unity among the whole Indians. सोचा था बंगालियों को तोड़ेंगे, पूरे भारतीय एक हो गए। Sense of unity amongst the whole Indians, पूरे भारतीयों में एकता की भावना विकसित हुई। क्या हो गया, क्या सोचा था, क्या हो गया। The partition has actually provided a cause to the nationalists for the agitation against the unjust British rule and to aware the masses about the same. पहले लोग विश्वास नहीं कर रहे थे कि अंग्रेज मतलब गलत कर रहे हैं, अंग्रेज गलत कर रहे हैं, बट अब अंग्रेजों को पूरी तरह से विश्वास हो गया, आ, लोगों को अच्छे तरीके से विश्वास हो गया कि अंग्रेज जानबूझ के, जानबूझ के यह काम कर रहे हैं भारत को, भारत के लोगों को फूट डालने के लिए। तो अब ये जो मूवमेंट चला, स्वदेशी मूवमेंट, पूरे भारत में फैल गया। जिस नेशनलिज्म को बंगाल में वो कंटेंट करना चाहते थे हिंदू मुस्लिम को बांट के, वो क्या से क्या हो गया, वो पूरे भारत में फैल गया। ठीक है, the partition has actually provided a cause to the nationalist for the agitation against the unjust British rule and to aware the masses of the same. हाँ बिल्कुल, उनका चेहरा पूरी तरीके से लोगों के सामने आ गया। विभाजन के बाद राष्ट्रवादियों को और भी ज्यादा अन्यायपूर्ण ब्रिटिश शासन का चेहरा पकड़ के लोगों को दिखाया, देखो हम कह रहे थे ना कि ये करने वाला, देखो कर दिया, देखो कर दिया। ठीक है, ये हो गया बंगाल विभाजन, राइट। बंगाल विभाजन जान लिया, इंपैक्ट जानते हैं, इंपैक्ट ऑफ द पार्टीशन, क्या प्रभाव हुए विभाजन के, प्रभाव क्या हुए। ठीक है, the partition provoked great resentment and hostility all over India. विभाजन ने पूरे भारत में भारी आक्रोश और शत्रुता को जन्म दिया। किसके अगेंस्ट? अंग्रेजों के विरुद्ध। All section of the Congress, the moderates and radicals opposed it. जो सेक्शन moderates जो अंग्रेजों के साथ थे, अंग्रेजों के साथ तो नहीं थे, मतलब अंग्रेजों के, अंग्रेजों में विश्वास करते थे, सबसे ज्यादा पढ़े लिखे लोग, उनकी भी आंखें खुल गईं, और रेडिकल्स तो विरोध में थे ही। तो सारे एक साथ हुए, नरम गरम दोनों एक साथ। अब वो अलग बात है कि 1907 में नरम पंथ गरम पंथ अलग हो गया, नरम दल गरम दल अलग हो गया। 1907 में हुआ था, क्या मैं सही हूं?
1907 में हुआ था, लेकिन दोनों ही लोगों ने अपने अपने जगह पे अंग्रेजों का विरोध किया है। हम अलग हो गए तो क्या हुआ भाई, दोनों ने अपने अलग-अलग तरीकों से अंग्रेजों का विरोध किया। ठीक है, हाँ, सभी वर्गों, नरमपंथियों और कट्टरपंथियों ने इसका विरोध किया। The struggle that unfolded in the response came to be known as Swadeshi movement. और इसके बाद बंगाल के विभाजन के बाद जो स्ट्रगल शुरू हुआ, which was unfolded, the movement which was started was known as Swadeshi movement. उसके बाद स्वदेशी आंदोलन शुरू हुआ। कब से कब तक चला? 1905 से लेकर के 1908 तक। Was the strongest in Bengal. सबसे ज्यादा कहां पे था? बंगाल में। Very good Akshita, Surat split है। सबसे ज्यादा कहां था? बंगाल में। सर्वाधिक प्रभाव इसका बंगाल में देखा। क्यों और किस बंगाल में? पूर्वी बंगाल में नहीं, वो तो अंग्रेजों के साथ थे, वो खुश थे। मुस्लिम बड़ा खुश थे, मुस्लिम बड़ा ही खुश थे कि अरे यार बहुत बढ़िया कर दिया हमारा, तो मतलब एकदम ब-, हमारा एकदम मतलब दिल खुश कर दिया। मुस्लिम बहुत खुश थे उससे। दिक्कत किसको थी? जो वेस्टर्न बंगाल में या बिहार में, उड़ीसा में जो पढ़े लिखे लोग थे, यहां के हिंदुओं को, यहां के जनता को, पूरे देश के हिंदुओं को, जो पढ़े लिखे हिंदू थे उनको, जो पढ़े लिखे कुछ मुस्लिम थे जो देश के पूर्वी बंगाल वाले हिस्सों में नहीं रहते थे उनको, ये लोगों ने इनका विरोध किया। But specially when you write, you write कि Muslims were in favour of the British और they were in the favour of the Partition of Bengal. आप इस बात को लिखेंगे, ठीक है। But so it was strongest in Bengal but with echoes elsewhere too. लेकिन स्वदेशी आंदोलन, इसकी जो गूंज थी, इसका प्रभाव था पूरे देश में थोड़ा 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 बहुत चल रहा था। पूरा आंध्र प्रदेश, डेल्टाइक आंध्र प्रदेश में भी ये मूवमेंट शुरू हुआ। इसका नाम दिया गया वंदे मातरम मूवमेंट, वंदे मातरम आंदोलन। हाँ, जिन्ना भी तो पढ़े लिखे थे पर बाद में वो भी इसी लाइन पर चले गए। हाँ बिल्कुल। The protest was to boycott British goods. स्वदेशी आंदोलन में क्या हुआ? लोगों के सामने now the face of the British was very much clear कि वो हमारे देश को लूट रहे हैं, वो हमारे देश को तोड़ रहे हैं, हमारे हिंदू मुस्लिम को बांट रहे हैं। स्वदेशी आंदोलन क्यों कहलाया? क्योंकि इसमें बायकॉट किया गया ब्रिटिश गुड, स्पेशली टेक्सटाइल्स का।
अंग्रेजों की वस्तुएं, विशेषतः वस्त्रों का बहिष्कार किया गया। लोगों के पास जितने भी कपड़े थे उसको लोगों ने होली जला दिया। जो अंग्रेजों के मतलब ब्रिटेन के बने हुए कपड़े वगैरह थे उसको जला दिया गया। एंड प्रमोट स्वदेशी गुड्स। स्वदेशी आंदोलन इसीलिए कहते हैं क्योंकि उसमें कहा गया कि भारतीय चीजों का यूज करना है। जैसे अभी अभी जब गलवान हुआ था तो एक मूवमेंट चला था, भारतीय सरकार ने भी चीन के कई सारे ऐप्स को बंद कर दिया, जो भाग, राइट, चीन के ऐप्स को बंद कर दिया गया। चीन से या पड़ोसी देश से होने वाले जो व्यापार हैं उसके ऊपर और भी टैक्सेस ज्यादा कर दिए गए, राइट, जो भी सामान था उनके ऊपर टैक्सेस को बढ़ा दिया गया। क्लियर है? वैसा ही काम उस समय में भी हुआ, अंग्रेजों के सामानों को जला दिया गया और स्वदेशी चीजों को ज्यादा तवज्जो दी गई, स्वदेशी वस्तुओं को बढ़ावा दिया गया। ठीक है, okay. Then singing Vande Mataram to underline their patriotism and challenge the colonialist. Vande Mataram किसका लिखा हुआ है? बंकिम चंद्र चटर्जी, आनंद मठ। ठीक है, वंदे मातरम का गाया जाना पैट्रियटिज्म, पैट्रियटिज्म दिखाना था। हर एक जगह पे वंदे मातरम गाते हुए लोग अंग्रेजों का विरोध करते थे। वंदे मातरम आप देखना कि कई बार देश में ऐसा भी हुआ है, वंदे मातरम हमारा राष्ट्रगीत है और राष्ट्रगान हमारा जनगण मन है, जनगण मन है। वंदे मातरम कितने लोगों को याद है? थोड़ा सा ही। वंदे मातरम बोलिए। ठीक है, नहीं याद होगा, बहुत कम लोगों को याद है। हाँ चलिए, वंदे मातरम सुजलाम सफलाम मलय शीतलाम शस्य श्यामलाम मातरम वंदे मातरम, यही है ना? सुहासिनीम सुमधुर भाषिनीम। चलिए वेरी गुड। तो वंदे मातरम जहां पे भी लोग गाते अंग्रेजों के विरोध में गाते। वंदे मातरम देश में, और वंदे मातरम को किसने लिखा है? वंदे मातरम, वेरी गुड, ये वंदे मातरम आनंद मठ से लिया गया। आनंद मठ, आनंद मठ किसकी है? बंकिम चंद्र चटर्जी, बंकिम चंद्र चैटर्जी। तो कई जगहों पे मदरसों में ये हो गया था कि भाई हम मुस्लिम हैं, हम क्यों गाएंगे, माता की पूजा क्यों करेंगे, हम तो भाई खाली, अ, इस्लाम में, अ, अल्लाह के सामने ही सर झुकाते हैं।
ठीक है, अल्लाह के सामने सर झुकाते हैं, माता की वंदना क्यों करेंगे, देश की वंदना क्यों करेंगे, अपनी अपनी सोच है। और हमारे देश में, अ, क्या है, आर्टिकल 19 है, <laughs> वाक्य की स्वतंत्रता है, जो मन करे बोलिए, क्या है, देश तो आजाद हो गया है, अब अंग्रेज थोड़े ना है, बोलिए जो मन करना है। बट उस समय स्वदेशी मूवमेंट के दौरान वंदे मातरम गाना देशभक्ति की निशानी होती थी। अंग्रेजों के विरोध में अंग्रेज वंदे मातरम सुनते लाठी चलाने लगते थे। Samitis emerged through Bengal with several thousand volunteers. पूरे बंगाल में कई हजार स्वयंसेवकों की कई समितियां बनी अंग्रेजों का विरोध करने के लिए। Rabindranath Tagore led the marches at many places and composed many patriotic song. Rabindranath Tagore कई स्थानों पर इन्होंने जाकर के प्रदर्शन का नेतृत्व किया। बहुत सारे पैट्रियोटिक सॉन्ग, कई देशभक्ति गीतों की इन्होंने रचना की, जिसमें सबसे प्रसिद्ध है अमार सोनार। अमार मतलब हमार, माई, अमार सोनार सोने की, हमारी सोने की बांग्ला मतलब बंगाल। ठीक है, सबसे प्रसिद्ध है आमार सोनार बांग्ला, जो कि आज बांग्लादेश का राष्ट्रीय गीत है, राष्ट्रगान है, बांग्लादेश का राष्ट्रगान है। हाँ, प्रेजेंट टाइम आमार सोनार बांग्ला, ये रविंद्रनाथ टैगोर ने किस समय बनाया था? स्वदेशी मूवमेंट के समय सबसे फेमस थी। The message of patriotism and Bengali nationalism was showcased in Jatra और पॉपुलर थिएटर। आप लोगों को मैंने पढ़ाया है कि जात्रा होता है, जात्रा बंगाल में, उड़ीसा में थिएटर है। मैंने यूपीएससी पे जब मैं अनअकैडमी पे पढ़ा रहा था तो मैंने आप लोगों को पढ़ाया था थिएटर्स के बारे में, राइट, कहाँ कहाँ के लोकल थिएटर हैं, उसी में एक जात्रा थिएटर है, रंगमंच है, ठीक है। तो लोकप्रिय थिएटर है जात्रा, उसमें भी जो चीजें दिखाई जाती थी उसमें बंगाली राष्ट्रवाद का और देशभक्ति गीतों का संदेश दिया जाता था। यानी कर्जन क्या करा गया, कर्जन ने पूरे देश में राष्ट्रवाद की फूंक फुंकवा दी। Curzon left for Britain in 1905। Curzon को भारत छोड़कर ब्रिटेन जाना पड़ा, वहां से बुलावा आया, अबे बेहुदे वापस आओ, come back. Theatre is different from dance. When I say theatre, there will be three things. There will be dance, there will be song and there will be drama. ठीक है, थिएटर में तीनों चीजें होंगी, सॉन्ग, डांस एंड ड्रामा, तीनों चीजें होंगी। नाट्य भी होगा, नाट्य, नृत्य और गायन।
Curzon left for Britain in 1905। कांड कर दिए 1905 में, अक्टूबर 1905 में कांड कर दिए और ब्रिटेन चले गए, <laughs> लुगा चिबा के चले गए। But the agitation continued for many years. और ये एजिटेशन जो आंदोलन चला कई वर्षों तक चलता रहा। लोगों को खुश करने के लिए 1909 में, मैंने आपको पढ़ा दिया है, 1909 में जो जो कर्जन साहब करतूत किए थे, बंगाल का विभाजन तो नहीं खत्म किया गया, लोगों को खुश करने के लिए क्या किया गया? लोगों को खुश करने के लिए मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स लाए गए। मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स सभी ने पढ़ा है, all of you have read बड़े ध्यान से, ठीक है। मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स लाए गए, फायदा हुआ, फायदा हुआ, वेरी गुड। लोगों को खुश करने के लिए लाए गए। Partition was finally reversed by 1911। तो उसके बाद से फिर उस समय मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स के टाइम में कौन था? रिपन था क्या? रिपन था, रिपन या लिट्टन, कौन था बताइए? Who was the viceroy of India? Ripon और लिट्टन। मैसेज आपके बड़े तेज आते हैं, बड़े धीरे आते हैं कभी-कभी। रिपन था, रिपन। चलो ठीक है, नाम लिख के बताइएगा। So partition was finally reversed by in 1911। लेकिन 1911 में जब लॉर्ड हार्डिंग थे, हार्डिंग, उसके समय में जॉर्ज पंचम, George fifth came into India. George पंचम भारत में आए और उन्होंने, वेरी गुड, सुजलाम सुफलाम मलयज शीतलाम शस्य श्यामलाम मातरम शुभ्र ज्योत्सना पुलकितयामिनीम सुभाषिणीम सुमधुरभाषिणीम, ठीक है, सुमधुरभाषिणीम, अच्छा ना, फुल कुसुमित द्रुमदल शोभिनीम सुहासिनीम। वेरी गुड, वेरी गुड। <laughs> चलो ध्यान दीजिए यहाँ पे, लॉर्ड हार्डिंग जब आए तो 1911 में इस बंगाल विभाजन को रिवर्स कर दिया गया। बंगाल विभाजन को रिवर्स कर दिया गया, उल्टा कर दिया गया, मतलब वापस कर दिया गया। बंगाल का विभाजन रद्द कर दिया गया। जॉर्ज पंचम भारत में आए थे, दिल्ली दरबार लगा, विभाजन खत्म कर दिया गया। द स्वदेशी मूवमेंट। लेकिन जो अब पार्टीशन का नींव, राइट, जो अब राष्ट्रवाद का नींव डाल चुके थे कर्जन साहब, वो राष्ट्रवाद नहीं हटा।
ठीक है, वो राष्ट्रवाद नहीं हटा। The Swadeshi movement which had grown significantly during the agitation later reached nationwide proportion. जो कर्जन ने राष्ट्रवाद की नींद की नींव चला दी थी, वो अब पूरा आंदोलन राष्ट्रव्यापी स्तर पर पहुंच गया। नेशनल इंडियन नेशनल मूवमेंट खूब बढ़िया से पूरे देश में फैल गया। The partition of Bengal and the high handed behaviour of Curzon fired the national movement and the Congress. Bengal विभाजन और कर्जन का क्रूर व्यवहार राष्ट्रीय आंदोलन और कांग्रेस का एक ज्वलंत आंदोलन की ओर उसने मोड़ दिया। इंडियन नेशनल मूवमेंट अब बहुत अच्छे तरीके से शुरू हो गया। कंक्लूजन लिख दें, in the book Lion and the Tiger by Denis Jude, इसमें the rise and fall of the British Raj 1600 to 1947, Denis Jude ने एक किताब लिखी है, ठीक है, किताब लिखी है rise and fall of British Raj 1600 से 1947 के बारे में। उसमें एक चैप्टर है lion and the tiger. Curzon had hoped to bind India permanently to British India, to British Raj. Curzon अच्छे काम क्यों कर रहा था? आप लोग सोच रहे होंगे कि सर क्यों आप कर्जन के अच्छे काम गिनवा रहे हो? तो कर्जन अच्छे काम इसलिए कर रहा था कि वो चाहता था कि ब्रिटिश राज के अंदर, ब्रिटिशर्स के अंदर इंडिया को परमानेंटली दिल से बांध दिया जाए, इसलिए उसने अच्छे अच्छे काम किए। लेकिन फिर क्या बोले? <laughs> राइट, फिर उसने वही कर दिया जो उसको नहीं करना चाहिए था। Ironically his partition of Bengal and the bitter controversy that followed did much to revitalize Congress. उसका मुख्य काम क्या था? राष्ट्रवाद को खत्म करना, ब्रिटिश राज के अं-, अंदर भारत को पूरी तरीके से ला देना, अच्छे काम करना। लेकिन Partition of Bengal ने वो काम कर दिया कि जिस चीज को वो खत्म करना चाहता था, कांग्रेस को खत्म करना चाहता था, वो कांग्रेस और भी अच्छे तरीके से आ गई। <laughs> So Curzon who addressed Congress in the 1900, भाई कर्जन चाहता था, कांग्रेस ने बात कही थी, उसने कहा था he want to see the Congress as a tottering to its fall. वो कह रहा था कि मैं देखना चाहता हूं कि कांग्रेस किस प्रकार अपने पतन की ओर जाती है। Ultimately left India with Congress more active and effect that any time in its history.
राइट। कांग्रेस का फॉल देखना चाहता था, इसीलिए वो अच्छे काम भी कर रहा था कि भाई जब मैं खुद ही अच्छे काम कर दूंगा तो लोग कहेंगे अरे कांग्रेस ऐसे बेकार, हटाओ। लेकिन जाते जाते Partition of Bengal करा गया, और जब वो गया स्वदेशी मूवमेंट जब उसने देखा तो उसको अब बात समझ में आ गई कि भाई इतना मजबूत तो कांग्रेस कभी नहीं थी, मतलब उल्टा काम करके चला गया। बीइंग एन ऑटोक्रेट, निरंकुश शासक था। Curzon course of action had accused, had caused a great amount of resentment among the Indians. निरंकुश होने की वजह से Partition of Bengal ने लोगों के अंदर गुस्सा भर दिया। Yet considered from the point of view of efficiency, enterprise and initiative, अगर हम उसको सोचें कि उसने क्या काम किया है, एफिशिएंसी उसकी योग्यता क्या है, एंटरप्राइज क्या है, उसका दिमाग कैसा था, उद्यम कैसा था, राइट, अभियान कैसा था, इनिशिएटिव उसकी, उसकी पहल क्या थी, उसकी दक्षता क्या थी, तो वो कर्जन को आप इंडिया के बेस्ट गवर्नर जनरल में से एक मान सकते हो। बेस्ट गवर्नर जनरल मतलब बाछी, और बाद में Partition of Bengal की उल्टा काम कर गया, right. So this is everything about Partition of Bengal and Curzon. तो कर्जन पूरा गलत नहीं था। कर्जन को अगर उसके कामों के हिसाब से देखोगे तो कर्जन बेस्ट था किसानों के लिए। बिल्कुल, he wanted that all the power should means, uh, India should be permanently going into the favor of the Curzon, but whatever he did other than Partition of Bengal या फिर, uh, जो भी एक आध चीज है वो काफी मतलब महत्वपूर्ण थी, योग्यता थी, ठीक है, हाँ, बट सिर्फ निरंकुश था, पगला था, इसलिए उसने कर दिया, हाँ, ठीक है। So I hope any doubt Partition of Bengal में, कर्जन में, कल मैं जो लाया था उसमें सिर्फ Partition of Bengal था, तो इसीलिए मैंने आपको नहीं पढ़ाया क्योंकि मैं उसमें कर्जन भी यूज करना चाहता था। फिर मैं सिर्फ यही हिस्सा लिखता तो you would have been, uh, कि कर्जन सबसे बुरा था, कर्जन बहुत अच्छा था, लेकिन वही है कि गलत काम कर गया, ठीक है। चलो, एनी डाउट, किसी के मन में कोई शक, शक संदेह हो तो अभी पूछ लीजिए। सो टुडे क्लास एंड्स, आज फिर से क्लास खत्म होती है। मैं और हम मेडिवल हिस्ट्री को करेंगे, don't worry. जैसे ही थोड़ा सा हमारा modernhistory वाला हिस्सा थोड़ा ये होता है या मे-, मेरी बीच में छुट्टी होने वाली है तो we will do that. दिन के समय हम क्लासेस किया करेंगे ज़्यादातर, छुट्टी होने वाली है हमारी। तो thank you everyone, thanks and जय हिंद।
बोलिए। प्रेसिडेंट की सैलरी 100% टैक्सेबल है, प्रेसिडेंट की सैलरी भाई पक्का टैक्सेबल है, लेकिन कई सारे ऐसी चीजें हैं जैसे प्रेसिडेंट की सैलरी जो भी है, जो उनकी मंथली सैलरी है वो बिल्कुल टैक्सेबल है, टैक्स वो पे करते हैं। लेकिन जो उन्होंने कहा कि ढाई करोड़ टैक्स देते हैं वो किन किन चीज़ों से, क्योंकि बिल्कुल ओपन डोमेन में नहीं है, क्योंकि कौन कौन सी सुविधाएँ उनको अलग से दी जाती हैं, राइट। बट आप ये जान लो कि प्रेसिडेंट की सैलरी टैक्सेबल है हंड्रेड परसेंट, ठीक है, जैसे हम आप पे करते हैं वैसे ही पे करते हैं वो। बिल्कुल आशीष, बिल्कुल सही बात कहा। Considered as the best governor general of British India comment, ये यही चीज़ मैं पढ़ा रहा था, राइट। uh, कश्यप, आपका क्लियर हुआ डाउट? प्रेसिडेंट की सैलरी टैक्सेबल है, the payment which he gets is taxable, but there are many thing which is not into the public domain, कि कौन कौन सी उनको फ्री सर्विसेज मिलती हैं, कौन कौन से अलाउंसेज मिलते हैं, क्या क्या चीज़ें मिलती हैं और क्या क्या सुविधाएँ मिलती हैं, किन किन चीज़ पे टैक्स देना पड़ता है। It's not very much into the open domain, open domain में कुछ भी नहीं है, ठीक है। बट हाँ, बट वो अपना पेमेंट, अ, वो पे करते हैं, he pays taxes more than fifty percent. जो भी टैक्स, टैक्स लिमिट है ना, अभी जो फिलहाल की टैक्स लिमिट क्या है, कितने पे कितना पे करना है, उतने हिसाब से वो पे करते हैं, he pays it as a common citizen, वो पे, अ, ये पे करेंगे, he will pay it, he pays it, pay करते हैं वो। जो आपके ऊपर टैक्सेस का वो ल-, अ, लगता है वो भी उनके ऊपर लगता है। हालाँकि प्रेसिडेंट होने के साथ साथ कई अलग जगहों पे उनको कुछ भत्ते दिए जाते होंगे या कुछ अलाउंसेस होंगी, वो सारी हो सकता है कि कई एक चीज़ें उसमें टैक्सेबल ना हो, ठीक है। चलिए, थैंक्स, जय हिंद।